Hello guys, my name is Amit और आपका स्वागत है एक सबसे जो स्पेशल वीडियो जो बन सकता था अभी तक हमारे चैनल के ऊपर, वो है क्वेश्चन पेपर का Analysis. आज एक साल आठ महीने के बाद में ये एग्ज़ाम फाइनली हो गई है और कितनी बार ये पोस्टपोन हुई, लोग स्टूडेंट जो हैं बहुत फ्रस्ट्रेट हुए थे और जो एक्सपीरियंस रहा ना ये बहुत लंबा जर्नी का रहा है। और जो UPSC की एक Preparation करनी पड़ती है ना स्टैंडर्ड, जिसमें टाइम लगता है, लंबा टाइम लगता है, जो लंबा गेम चलता है, मैराथन जो होता है, वो एक्सपीरियंस सभी स्टूडेंट्स का इसमें हुआ है। और आज जो है, जैसा कि हमेशा UPSC अनप्रिडिक्टेबल रहता है, वैसा ही अनप्रिडिक्टेबल पब्लिक सर्विस कमीशन फिर से साबित हुआ है, क्योंकि जो क्वेश्चंस आए हैं वो क्वेश्चंस इस तरह से आ जाएंगे, सिंपलर फॉर्म में आ जाएंगे, इतने डायरेक्ट भी आ जाएंगे, ऐसा लोगों ने सोचा नहीं था, मैंने भी नहीं सोचा था। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि आज बहुत सारे क्वेश्चंस लोगों को सिंपल लग रहे हैं, लेकिन गलतियां भी बहुत हुई होंगी। और जो इस तरह का पैटर्न जब भी रहता है तो Cut Off बड़ा बड़ा एक ट्रिकी इशू हो जाता है। तो Cut Off को हम प्रिडिक्ट करेंगे सारा Analysis करने के बाद में। आज एक रेस लगी है, सभी लोग Cut Off बताने में लगे हुए हैं, लेकिन उन सभी चीज़ों पर अभी आप ट्रस्ट मत करना, क्योंकि UPSC का Cut Off पता करना इतना आसान नहीं है और हम इतने एक्सपर्ट नहीं हैं कि एग्जाम के दिन ही Cut Off जो है वो डिसाइड करने में लग जाएं, ऐसा नहीं है। जो एक्सपर्ट्स होते हैं टाइम लेते हैं, आपको टाइम इसमें लेना है और मैं भी इसमें पूरा टाइम लूँगा, समझूंगा कैसे क्या क्वेश्चंस आए हैं, किस तरह से कितने स्टूडेंट्स कितने क्वेश्चंस कर पाए होंगे। रेंज बहुत बड़ा है इसके सिलेबस का, इस एग्जाम के सिलेबस का, इसलिए क्वेश्चन तो सिंपलर साइड पे रहें तो ऊपर तो जाएगा Cut Off, ये बात तो है, लेकिन जो रेंज है ना बहुत बड़ा है। कौन सी चीज़ को कितना डीप में आप पढ़ोगे, साइंस को, हिस्ट्री को, Current Affairs को कितना पढ़ोगे, कितना डीप में पढ़ोगे, दो चीज़ें हैं। इसलिए सब चीज़ें एक स्टूडेंट्स के पास में होना बड़ा मुश्किल है। और कई क्वेश्चन जो है वो टफ भी हैं, नेगेटिव मार्किंग भी बहुत बहुतों की हुई होगी, कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस भी मुझे मिले हैं। हालांकि सारे क्वेश्चंस मैं अभी तक एनालाइज नहीं कर पाया हूँ। मेरा एम ये था कि मैं हर क्वेश्चन का सोर्स पता करूँ, हर क्वेश्चन के एकदम एग्जैक्ट आंसर्स को पता करूँ और वो मैं आपको बताऊँ ताकि कोई भी गलती नहीं हो, और उसके बाद ही हम सही Analysis कर पाएंगे और उसके बाद ही सही जो है Cut Off का प्रेडिक्शन कर पाएंगे। क्योंकि लास्ट एक महीने के अंदर जो मैंने वीडियोस डाले थे वो मेरा एम यही था, टू द पॉइंट बात करें, टू द पॉइंट मैटर दें, और उसको आप लोगों ने काफ़ी अप्रिशिएट किया। I am thanks I am very much thankful to that thing. आज टीचर्स डे भी है, तो इससे बड़ा रिवॉर्ड मुझे भी नहीं मिल सकता है कि मेरे बनाए हुए कोर्स, जो EPFO का कोर्स मैंने बनाया था और जो मैटर मैंने मेरे चैनल पर डाला था, जिसको आप लोगों ने बहुत शिद्दत से देखा था सारे वीडियोस को, उसमें से 50 से भी ऊपर क्वेश्चंस आए हैं। तो 120 में से जो है लगभग आधे क्वेश्चंस डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो हैं हमारे कोर्स और इन वीडियो से, मेरी टीचिंग से आए हैं। So that is the biggest thing for me and इससे ज़्यादा खुश मैं नहीं हो सकता हूँ। तो ये बात इसलिए है क्योंकि लोगों ने बहुत ट्रस्ट दिखाया था मेरी टीचिंग के ऊपर और अब उनको फ़ायदा भी हुआ है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे जो है thanks भी बोल रहे हैं। एंड आप लोग नहीं जानते हैं कि एक टीचर के लिए इससे बड़ी चीज़ कुछ भी नहीं होती है। तो आज टीचर्स डे भी है और ये रिवॉर्ड जो है मुझे मिला है। लेकिन जो बात हमारे क्वेश्चन पेपर Analysis की है उसको हम आराम आराम से बिल्कुल परफेक्ट तरीके से करेंगे। बहुत सारी बातें हैं कि आगे हमें क्या करना है। कुछ स्टूडेंट्स का पेपर अच्छा हुआ है, कुछ का जो है अपनी एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से नहीं हुआ है, कुछ लोगों का ख़राब भी हुआ है। तो आगे का कोर्स क्या रहेगा, कौन कौन से एग्जाम्स और आएंगी, इन सभी चीज़ों के बारे में एक या बाद एक वीडियो से हम बात करेंगे। लेकिन जो मेरा पैटर्न रहता है कि जो हम कर रहे हैं वो हम अच्छे से करें, परफेक्ट तरीके से करें, ताकि आगे के सारे रास्ते क्लियर हों। अभी हमारा काम है आज के दिन की क्वेश्चन पेपर का Analysis करना, समझना क्वेश्चन कैसे आया है। इस वीडियो के अंदर सारे क्वेश्चंस नहीं लिए मैंने, 120 क्वेश्चन नहीं है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाता, और मैंने टाइम लिया है पूरा आज के दिन में ताकि हर क्वेश्चन को पूरा डिटेल में हम समझ पाएँ कि कैसे क्या किस लेवल का क्वेश्चन था। एक से लेकर पाँच स्टार तक हम देखेंगे कि थ्री स्टार था, फोर स्टार था, फाइव स्टार क्वेश्चन था, और उसके हिसाब से ही हमें सही प्रेडिक्शन पता लग पाएगा। ठीक है, तो अभी कोई कहता हो fifty percent, sixty percent, seventy percent, उन बातों पर मत जाना। अगर आपको लगता है कि आपने फिफ्टी परसेंट क्वेश्चंस भी एकदम अच्छे से किए हैं और नेगेटिव नहीं किए हैं तो भी चांसेस हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि अभी तक जो मैंने पेपर देखा है उसके हिसाब से ये वैसा ही जो है ओवरऑल जो वही चीज़ लग रही है जो UPSC हमेशा रखता है कि हमेशा एक जो छात्र सबसे फाइनेंशियल कमज़ोर पोजीशन में होता है और वो पढ़ाई करता है, उसके पास जो सोर्सेज अवेलेबल होते हैं ना, उसको देखकर हमेशा UPSC पेपर बनाता है और उसके लिए, लिए जो चीज़ें एक्सेसिबल हैं इन्फॉर्मेशन की उसके हिसाब से वो पेपर बनाता है और वो उसको क्लियर कर पाए पेपर को, ऐसा पेपर UPSC हमेशा बनाता है। तो वो कभी भी ना तो इस तरफ जाएगा कि वो बहुत टफ होगा, ना ही वो इस तरफ जाएगा कि वो बिल्कुल ही कोई भी उठाकर जो है क्वेश्चंस को मार्क कर दे। ट्रिकी होते हैं, मेहनत आपकी चेक करेगा UPSC, हमेशा ही करता है, इस बार भी की है, और आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड चेक किया है। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे भी हैं जिसके अंदर आपने कहीं सुना है और वो क्वेश्चन सीधा इसमें आ गया है, जैसे कि जो ऑस्ट्रेलियन ओपन वाला क्वेश्चन आया तो वो किसी ने सुना होगा और इसमें कर दिया होगा, एकदम सिंपल। फायरफॉक्स वाला जो रिपोर्ट आया था, फायर पावर वाला जो रिपोर्ट आया था, हमने देखा भी था Current Affairs में, कहीं एक बार भी सुना आपने, आराम से उसको कर दिया होगा। ग्रोथ रेट की बात है, इकोनॉमिक सर्वे मैंने आपको कुछ दिन पहले ही पढ़ाया था, वो आपने एक बार भी सुना है तो उसको आराम से कर दिया होगा। तो इस तरह से हमें क्वेश्चंस को देखना होगा, कौन सा क्वेश्चन कितना सिंपल था और ज़्यादा सिंपल क्वेश्चंस कितने आए हैं और टफ क्वेश्चंस कितने आए हैं। ठीक है, ये सब चीज़ें हमें देखनी है और पूरा पेशेंस से हम देखेंगे और कैसा आज का पेपर रहा है ये हमारा कोर्स रहेगा।
चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना, क्योंकि अब हम Civil Service की सीरियस Preparation पे स्टार्ट करेंगे। जैसा हमने परफेक्ट वीडियोस बनाने की कोशिश की थी और उन्होंने काफ़ी हेल्प किया है आप लोगों की इस एग्ज़ाम के अंदर, और आ, एक तरह से ये चीज़ प्रूव हुई है कि जो हमारा रास्ता था वो सही था और UPSC का लेवल हम समझ पा रहे हैं, कंटेंट हम समझ पा रहे हैं और टू द पॉइंट जो है उस तरह से हम बातें कर रहे हैं। ये चीज़ सबसे ज़्यादा एप्लीकेबल होती है आपके Civil Service के एग्जाम के अंदर, और उसके अंदर ऐसे ही डेली वीडियोस आएंगे और जो मेरा पोटेंशियल है वो उसमें कहीं ज़्यादा होगा, इसलिए ये काफ़ी काम आएंगे आपकी वीडियोस। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम के इस लिंक से आप ज्वाइन कर लें टेलीग्राम का ग्रुप पीडीएफ के लिए। पहला क्वेश्चन है, देखो मैंने इस पर थ्री स्टार लगाया है, कुछ कुछ क्वेश्चंस में मैंने स्टार लगा दिया था ताकि ये थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाए कि भाई ये एक से लेकर पाँच तक कौन से स्टार वाला क्वेश्चन है। पाँच स्टार का मतलब है कि सबसे टफ क्वेश्चन है। ये एक क्वेश्चन है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। देखो इसमें लिखा है नॉट एन ऑब्जेक्टिव, और ये जो इसमें टिक मार्क किए हुए हैं इनसे आप आंसर्स का मत लगाना, आंसर मैं क्लियरली आपको बोलकर बताऊंगा। ये तो मैंने स्टूडेंट्स से जो है ये लिया है और उन्होंने जो है पिक्चर मुझे भेजी है, थैंक्स फॉर दैट. देखो इस क्वेश्चन में क्या था कि अगर आपने इसको जो है एक बार भी पढ़ा है और इसका थीम समझ लिया है ना, तो इसको सॉल्व करना आपके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि आप ऑप्शंस देखो, ऑप्शंस से ही आप लॉजिक लगा पाओगे। UPSC बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे पूछता है, आज भी पूछे हैं, जिसके अंदर अगर आप एकदम लॉजिक के तरीके से चलोगे ना तो भी कुछ क्वेश्चंस को आप हल कर पाओगे। जहां पर मान लो कि बिल्कुल ब्लैंक हो जाता है दिमाग और आपको लगता है कि ऐसे तो Cut Off पार होने नहीं वाली है, तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे लेने हैं जहां पर आप डीप लॉजिक लगाओगे। ये वही क्वेश्चन था। देखो पहला है फर्टिलाइजर का जो यूज है उस पर सब्सिडी देना, हाई यील्डिंग वैरायटीज और पेस्टिसाइड्स इनके ऊपर, तो सब्सिडी की बात है, इसको साइड में रखो। तीस, दूसरा है to achieve convergence of investment in irrigation at the field level. देखो फील्ड पे खेती होती है, फील्ड लेवल के ऊपर इरिगेशन में इन्वेस्टमेंट करना, तो कृषि सिंचाई योजना है तो फिर और क्या मतलब निकलेगा, कृषि सिंचाई योजना है तो इसका मतलब इन्वेस्टमेंट तो इरिगेशन में होगा ही होगा, तो ये तो एक ऑब्वियस सा है, ऑब्वियस सी बात है, तो ये तो करेक्ट बात हो गई। कृषि सिंचाई योजना के अंदर ये पॉइंट अगर नहीं होगा तो थोड़ा बिजार लगेगा, अलग लगेगा। नेक्स्ट है to expand cultivable area under assured irrigation, कि जो इरिगेशन अश्योर किया गया है वहाँ पर कल्टीवेबल एरिया को एक्सपेंड करना। देखो हर स्कीम के अंदर अच्छी अच्छी बातें आप देखते हो, आइडियल बातें जो है लिखी जाती हैं कि इससे हम ये भी फ़ायदा करवाएंगे, हम ये चाहते हैं इनको ये भी फ़ायदा हो, किसानों को, गरीबों को, इस तरह से हर स्कीम में होता है ना। ये बिल्कुल वैसे ही लाइन है कि कल्टीवेबल एरिया बढ़े, ये हमेशा एम होगा ही होगा, कोई भी योजना आएगी कृषि की उसमें होगा। कृषि सिंचाई योजना है और उसके अंदर कल्टीवेबल एरिया बढ़े, ये तो पहला एम होगा इस योजना का कि जो है इरिगेशन का फायदा ज़्यादा एरिया को मिले, तो ये भी ऑब्वियस सी बात है, गलत नहीं हो सकता है। नेक्स्ट है on farm water use efficiency को इंप्रूव करना। पानी की तो कमी है ही, और पानी की कमी है तो एफिशिएंसी से हमें यूज़ करना पानी को, तो इस स्कीम के अंदर एकदम कोर थीम हो गई ये चीज़ तो कि भाई पानी को एफिशिएंटली यूज़ करना है और उसको इंप्रूव करना है, तो ये तो तीनों ही सही बात हो गई। लेकिन ये वाली बात जो सब्सिडी की बात चल रही है, अब सब्सिडी का मामला थोड़ा ही कंट्रोवर्शियल होता है, सब्सिडीज जो हैं वो कम भी की जा रही हैं, सब्सिडी पर बर्डन भी बहुत होता है सरकार के ऊपर, इकोनॉमिक डिसीजन लेना पड़ता है। तो तीन बातें तो बिल्कुल सिंपल हैं, आइडियल सी हैं, और ये अलग है, इसका सीधा आंसर ए हो जाएगा, एकदम सिंपल क्वेश्चन है ये। तो अगर आप प्रोविजंस याद करने बैठोगे कि मैंने जो पढ़ा था, रटा था, उसके अंदर मैं प्रोविजंस देखूं तो मेरे को याद नहीं आ रहा है पूरा, ये था कि नहीं था, अगर उस तरीके से आप जाओगे तो क्वेश्चन टफ भी हो सकता है, क्योंकि कितनी स्कीम्स हम याद रखें, लेकिन लॉजिक के हिसाब से तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है, इसलिए थ्री स्टार में मैंने डाल दिया। वैसे बाकी वैसे दो स्टार ही होने चाहिए इसके अंदर, दो पॉइंट पांच मार्क आपके बिल्कुल आसानी से इसमें आ सकते थे। ये देखो कृषि सिंचाई योजना है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है ना, तो आपसे ये पूछा कि ये सेंट्रल सेक्टर है या सेंट्रल स्पॉन्सर्ड है, आपसे सिंपल चीज पूछी है बिल्कुल ही, तो मतलब बहुत सिंपल क्वेश्चन है। दो हज़ार पंद्रह में आई थी और इसमें शेयर होता है, ठीक है। इसमें देखो सीधा लिखा हुआ ऑब्जेक्टिव, एक तो कन्वर्जेंस इन्वेस्टमेंट का इरिगेशन के एरिया में, कल्टीवेबल एरिया को बढ़ाना, वाटर एफिशिएंसी को यूज करना, वाटर वेस्टेज को कम करना, प्रिसीजन इरिगेशन और दूसरी नई टेक्नोलॉजीज को इसमें यूज करना, एक्वीफर्स और इन सबको सस्टेनेबल वाटर कंजर्वेशन को बढ़ाना, पेरी अर्बन कल्चर जो टाउन्स के आसपास में जो खेती होती है कॉमर्शियल, जैसे सब्जी वगैरह उगाते हैं, हॉर्टिकल्चर वाला जो होता है, चिकन रेस करना लाइफ स्टॉक को, वो सारा पेरी, पेरी अर्बन कल्चर में आता है, उसको बढ़ावा देना, ठीक है। वाटर साइकिल को जो है उसको और स्ट्रांग बनाना है। तो ये सारी चीज़ें हैं कृषि सिंचाई योजना के अंदर। इसका मतलब ऑब्वियस सा आंसर था ए। किसी ने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा होता ना तो भी वो ये आंसर इसका कर सकता था, तो बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन हो गया। अब आप इसमें ये नहीं बोल सकते हो कि सर आपको अभी सिंपल लग रहा है, एग्जाम के अंदर में सिंपल नहीं लग रहा था, ये क्वेश्चन तो सिंपल ही था, ठीक है। ऐसी भी हम बात करेंगे कि जहां पर आप ये कहोगे कि भाई ये आपके लिए बोलना आसान है लेकिन हमारे लिए मुश्किल था, वो भी हम पॉइंट लेंगे जो टीचर्स कभी डिस्कस नहीं करते हैं। नेक्स्ट है एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन। अब देखो एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स के लिए एक स्कीम की बात चल रही थी Current Affairs में कि जो रमिशन ऑफ ड्यूटीज वगैरह इसकी, तो इसकी बात जो है वो बार बार न्यूज़पेपर्स में आई थी, तो Current Affairs में तो ये था, और एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन की बात काफ़ी ज़्यादा हुई है, है ना, सर्वे में भी इसकी बात आई है, तो Current Affairs में तो ये था, लेकिन आपने पढ़ा कि नहीं पढ़ा उस हिसाब से क्वेश्चन थोड़ा सा टफ भी हो सकता है, क्योंकि आप इसमें अगर एक बार भी आपने नहीं पढ़ा है ना तो गलत कर सकते हो, लेकिन एक बार भी कहीं पर पढ़ा है तो इसके अंदर कोई स्टेटमेंट वाली बात नहीं है, सिर्फ ए बी सी डी में से चुन, चुनना है। अब देखो जयपुर में तो लॉजिक लगाओगे तो जयपुर में मुश्किल है 1965 में, मुंबई, कांदला, अहमदाबाद इनमें से हो सकता है, लेकिन आपको पता ही होना चाहिए कि एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स हमेशा कोस्ट के पास में होते हैं, तो कांदला मुंबई में से हो सकता था, और ये आंसर जो इसका है वो है कांदला फ्री ट्रेड जोन। ये इंडिया का पहला एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन था और 1965 में सेटअप किया गया था, और उसके बाद में छह और सब्सिक्वेंटली आए थे, सांता क्रूज मुंबई में, फालता वेस्ट बंगाल में, चेन्नई तमिलनाडु, नोएडा, कोचीन और विशाखापत्तनम। अगर आपने न्यूज़पेपर डेली ध्यान से पढ़ा है तो द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस में भी इसका मेंशन आया था। तो ये वो वाला क्वेश्चन हो गया कि जब डेली आप पेपर Analysis को ध्यान से करते हो, पेपर पढ़ते हो, ठीक है। एक आप मुझे फीडबैक में बताना कि अगर मैं पेपर का Analysis डेली शुरू करूं तो आपको कैसा लगेगा, क्योंकि आ, मैं पहले StudyIQ पे हिंदू Analysis करता था, बहुत लोग जो हैं उसको अप्रिशिएट करते थे, लेकिन अभी मुझे टाइम नहीं मिल पाता है जॉब के साथ में। लेकिन मैं सोचूंगा अगर इस चीज़ को आ, आ, कुछ मिलता है तो, और कितने लोग उसको देखने वाले हैं उस हिसाब से। और अगर मैं पढ़ाऊँगा तो फिर इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू इन दोनों का मिक्सअप जो है Analysis हम डेली कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रामसर कन्वेंशन। मैंने आपको पूछा भी था, मेरे StudyIQ कोर्स में भी मैंने इसको पढ़ाया था। बहुत ही बेसिक चीज़ है, अगर आप UPSC की तैयारी आपने की है या Current Affairs भी आप पढ़ते हो या फिर और भी किसी एग्जाम में जीके आप पढ़ते हो तो रामसर कन्वेंशन बहुत ही सिंपल टॉपिक है, बहुत ही जाना माना एक टॉपिक है। रामसर कन्वेंशन सीधा सा है, वेटलैंड कंजर्वेशन के लिए है, ठीक है। रामसर साइट्स, रामसर साइट्स आप सुनते हो, रामसर एक ईरान के शहर का नाम है, वहां पर यह कन्वेंशन साइन हुआ था, ठीक है। अगर Civil Service की तैयारी आप करते हो तो एकदम ही जिसको बोलते हैं ना कि टुच्चा क्वेश्चन था ये। और UPSC क्योंकि EPFO का एग्जाम करवा रहा है तो ये चीज़ तो अब पढ़ना बिल्कुल ही बेसिक था। अब इसमें जो एक सेंटेंस जो था ना वो टफ था, क्योंकि बाकी चीज़ तो बिल्कुल ही सिंपल है कि इंडिया उसका सिग्नेटरी भी है, इंडिया में साइट्स है, रामसर साइट्स हैं, छियालीस साइट्स हैं, लेकिन इंडिया में छिहत्तर नहीं है। अब देखो ये उन स्टूडेंट्स के लिए एक सिंपल क्वेश्चन था जो Civil Service की तैयारी करते हैं, बाकियों के लिए टफ भी हो गया। तो बाकियों के लिए मान लो कि ये आ, इसके स्टार्स जो हैं वो थ्री स्टार कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक और चीज़ थी जो मैं आपको बताऊंगा।
कि इतनी साइट्स इंडिया में है नहीं, कि 76 तो बहुत बड़ा नंबर हो गया इतनी साइट्स होना। तो एक तो यहाँ पर आपको थोड़ा क्वेश्चन उठना चाहिए था। दूसरी बात, इसमें देखो 76 अगर नहीं होता है, इतना बड़ा नंबर अगर नहीं है, ये तो एक लॉजिक भी आप लगा सकते हो, अगर ये नहीं है इसका मतलब थ्री नहीं है, तो ए और बी ये दोनों कैंसिल हो गए। अब बचा first and first and second, C और डी। लेकिन सेकंड वाला बिल्कुल ही ऑब्वियस है कि वेटलैंड कंजर्वेशन के लिए तो राम, रामसर कन्वेंशन है, इसका मतलब दो को आप रूल आउट नहीं कर सकते हो, तो सिंपल इसका आंसर हो गया डी, वन एंड टू। तो वही टेक्निक जो होती है ना एग्जाम के अंदर क्वेश्चन सॉल्व करने की, वो टेक्निक आप खुद ही सीखनी पड़ेगी आपको, किसी के सिखाने से नहीं होती है। बहुत लोगों ने जो है एक चीज़ बोली थी कि सर पेपर सॉल्व करने की टेक्निक बताओ, लेकिन पेपर सॉल्व करने की टेक्निक आपको खुद समझनी चाहिए, क्योंकि तरीका अलग अलग होता है दिमाग लगाने का हर किसी का। मैं मेरा तरीका किसी पे थोपूं, ये आधे बच्चों को समझ में भी नहीं आएगा, और आपका नॉलेज का बेसिस क्या है, कितना लेवल तक आपने पढ़ाई करी है, वो उस पर डिपेंड करता है। तो उसका कुछ मतलब नहीं था पहले, और टाइम भी मुझे काफ़ी कम मिला था। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए आप ऑप्शंस के खेल को अगर आपने समझा है तो आप आराम से कर सकते थे इसको, क्योंकि थ्री नहीं हो सकता था, इसलिए वन एंड टू हो गया सिंपल। तो इस सेंटेंस ने इसको टफ बना दिया, इसलिए इसमें इसको थ्री स्टार दूंगा, ठीक है। लेकिन जो लॉजिक है उसके बेसिस पे ये टू स्टार ही था कि 76 साइट्स तो नहीं इंडिया में, लेकिन ये UPSC की जो तैयारी करते हैं उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए सिंपल था जिन्होंने जैसे बैंक एसएससी की तैयारी करी है तो उनके लिए थोड़ा मुश्किल था ये। नेक्स्ट है, which of the following is the name of the scheme introduced as well targeted system of service delivery to LPG customers. अब देखो, उड़ान स्कीम उड़ने के लिए थी कि जो उड़े देश का आम नागरिक, ये था ना कि आम नागरिक भी उड़ पाए, सैर कर पाए प्लेन की, एक से दूसरे शहर में जा पाए, देश के अंदर ये नेटवर्क बढ़े जैसे विदेशों में होता है बड़े देशों के अंदर, तो डी नहीं होता। यूडीएस स्कीम जो है बिजली वाली है, पावर डिस्कॉम वाली जो है डिस्कॉम अश्योरेंस योजना। सहज स्कीम दूसरी है, पहल स्कीम एकदम सीधा सा आंसर था और ये इतनी बार Current Affairs में आया है और हमने भी पढ़ा था, मैंने कोर्स में भी पढ़ाया था, Current Affairs में भी यहाँ पर पढ़ाया था। पहल स्कीम जो है वो एलपीजी कस्टमर्स के लिए है, एकदम ही सिंपल क्वेश्चन था और टू स्टार इस क्वेश्चन को हमें देना चाहिए। मतलब कि देखो अभी तक सिर्फ सिंपल क्वेश्चन ही आ रहे हैं, ठीक है। एक लास्ट क्वेश्चन जो था वो आपके लिए टफ हो सकता था, लेकिन अभी तक सिंपल ही आए हैं, तीन चार क्वेश्चन जो अभी तक देखे हमने। अगला है मैकुलेज मिनट, मेरे StudyIQ कोर्स में मैंने इसको पढ़ाया है और मैकुलेज मिनट हिस्ट्री आपने पढ़ी है तो ये सबसे इंपॉर्टेंट इश्यूज में से एक है। वुड्स डिस्पैच, मैकुलेज मिनट, ये एजुकेशन के ऊपर है, ठीक है। जो चार्टर एक्ट 1813 में आया था, उसके बाद इंडिया में एजुकेशन के लिए उन्होंने काफ़ी एफर्ट डाला था, एक लाख रुपए का बजट जो है ब्रिटिश ब्रिटिशर्स ने दिया था इंडिया में।
तो मैकुलेज मिनट की कोर थीम ये थी, ठीक है, इसमें नॉट लगा हुआ देखो, नॉट पूछा है कि कौन सा इसमें नहीं होगा, not recommend recommended. इसकी मेन रिकमेंडेशन ये थी मैकुलेज मिनट की कि इंडिया की ये थोड़ा बहुत ही मतलब घटिया बातें करता था इंडिया के लिए। ये कहता था कि इंडिया का जो नॉलेज है, जो भी कुछ है ना, चाहे जितने भी आप इकट्ठे कर लो सारे पोथे ग्रंथ सारे, वो किसी एक यूरोपियन लाइब्रेरी के बराबर भी नहीं होंगे, उसका वैल्यू जो है इतना भी नहीं होगा। मतलब इतनी ज़्यादा मीन बातें ये करता था इंडिया के एजुकेशन सिस्टम के लिए। तो जो इंडिया का जो वर्नाक्युलर लैंग्वेज का सारा सिस्टम था, इंडिया का जो सारा कल्चर था, जिसको ओरिएंटल कल्चर बोलते थे वेस्टर्न कंट्रीज़ के लोग, क्योंकि ओरिएंटल मतलब ईस्ट कंट्रीज़ जो हैं, तो इंडिया, चीन, जापान, ये ओरिएंटल कंट्रीज़ वो बोलते थे। तो ओरिएंटलिस्ट एक ग्रुप था जो ये कहता था कि इंडिया का जो नॉलेज सिस्टम है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो लोग इंडिया की लैंग्वेज कल्चर को भी इंपॉर्टेंस देते थे, तो वो ओरिएंटलिस्ट थे। लेकिन ये जो था एंग्लिसिस्ट था, ये ओरिएंटलिस्ट नहीं था मैक्यूले। तो इसका मेन उद्देश्य यही था कि इंग्लिश को बढ़ावा दिया जाए, इंग्लिश को ही ये सुपीरियर मानता था, और ये कहता था कि इंडिया में एक क्लास खड़ा होना चाहिए जो इंग्लिश बोलते हैं और वो हमारे काम आए और बाबू बाबू बने, ठीक है, जो कलर में ब्राउन होंगे लेकिन टेस्ट में, नॉलेज में और तरी, तौर तरीकों में जो है वो इंग्लिश होंगे। तो वो एक मतलब रेसिस्ट तो खैर था ही, लेकिन वो बहुत इंपॉर्टेंट इशू था। और एक downward filtration downward filtration theory बताते हैं। उसका मतलब क्या होता है कि भाई ऊपर का एक क्लास तैयार करो इंग्लिश वाला, इंग्लिश स्पीकिंग एकदम अलग ही बाबू का, बाबुओं का कल्चर हो, और उससे सीख सीख कर नीचे वाले जो लोग जितने भी स्टेटा आते हैं, गरीब से गरीब लोगों तक वो चीज़ पहुँचे, क्योंकि वो फिल्टर होगी, उसको फॉलो करेंगे, उनसे नीचे वाले, उनसे नीचे वाले उनको फॉलो करेंगे, इस तरह से वो नीचे नीचे फिल्टर होता जाएगा। तो ये डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी थी कि एक सबसे ऊपर का क्लास तैयार करो। तो ये था इसका मेन उद्देश्य। इसलिए इंग्लिश मीडियम में टीच कराना तो इसका रिकमेंडेशन होगा ही। Liberal literary training, liberal literary training जो है एक चीज है कि भाई लिबरल थॉट्स की तो बात करते थे, जब हाई क्लास कल्चर की बात करेंगे तो ये भी एक उसके अंदर इंटरेस्ट इंट्रिंसिक सा एक इशू हो गया। नेक्स्ट है वेस्टर्न टेक्स्ट को हायर लेवल ऑफ एजुकेशन पे टीच करना। अब देखो बहुत सारी बातें इसने बोली थी, लेकिन मुद्दा ये था कि ये कभी भी ये नहीं चाहता था कि ओरिएंटल टेक्स्ट जो है उसको पढ़ाया जाए, उसको इंपॉर्टेंस नहीं देता था, ये सीधी सी बात थी। इसलिए इसका आंसर डी होगा, ठीक है, क्योंकि वो उसके अगेंस्ट था। इसलिए अगर आपने एक चीज समझी है कि मैकुलेज मिनट का मेन उद्देश्य क्या था, तो आप इसको आराम से सही कर सकते हो। इसका आंसर डी होगा कि ये ओरिएंटल टेक्स्ट वगैरह जो है इसको एजुकेशन में इन्वॉल्व नहीं करना चाहता था, ये इसका सीधा सा मुद्दा था।
और जो इंग्लिश है, जो सारा इंग्लिश का जो नॉलेज सिस्टम है उसी को सुपीरियर मानता था और वही पढ़ाया जाना चाहिए, ये कहता था। तो ये सारा इसमें मैंने रिवाइज कराने के लिए आपको पीडीएफ में भी डाल दिया है, क्योंकि आगे आपकी एग्जाम Civil Service की भी होगी तो उसमें भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसा मैंने बताया था, चार्टर एक्ट 1813 में 1 लाख रुपए का बजट दिया था एजुकेशन को फैलाने के लिए, और एजुकेशन फैलाने का मेन उद्देश्य यही था कि इंग्लिश स्पीकिंग एक क्लास खड़ा किया जाए जो कि उनके ऑफिसेज में काम आ सके और उनको सपोर्ट कर सके और उनका दिमाग जो है वो अंग्रेजों की तरह हो। और ये उसमें बहुत सफल भी रहे थे, क्योंकि आज तक इंडिया में एक ऐसा पूरा एक, जिसको बोल सकते हैं ना कि एक लेयर है जो बिल्कुल अलग है देश की अधिकतर जनता से, जो इंग्लिश बोलता है, हाई क्लास जो उनका सारा लाइफस्टाइल रहता है और वो काफ़ी इन्फ्लुएंस वेस्टर्न कल्चर से रहते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है कि इनमें से कौन जो है was not a member of socialist group in the Congress party. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है क्योंकि जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव, इनके बारे में तो क्लियर इंफॉर्मेशन है कि ये सोशलिस्ट ग्रुप में थे और जो एक 1934 में एक ग्रुप भी बना था अलग से कांग्रेस के अंदर ही सोशलिस्ट्स का, तो उसमें ये लोग थे और आगे जाकर इन्होंने सोशलिज्म पे काफ़ी काम भी किया था। लेकिन एनजी रंगा और राजेंद्र प्रसाद, इनमें से जो है अगर आप क्लियर आंसर चाहते हैं तो इसके अंदर आंसर होगा बी। ये क्वेश्चन जो है वो आइडियोलॉजिकल बेसिस है इसका। जयप्रकाश नारायण और नरेंद्र देव के लिए क्लियरली लिखा हुआ है। एनजी रंगा जो थे वो स्वतंत्र पार्टी के को फाउंडर थे, जिसका पूरा बेसिस जो है वो एक तरह से सोशल आइडियोलॉजी के ऊपर ही बेस था, और जो पेजेंट मूवमेंट के बड़े लीडर थे, तो उसमें सारी बात जो है किसान मजदूरों के हक की बात है, तो ये सोशलिज्म का आइडिया है। लेकिन राजेंद्र प्रसाद जो थे उनका जो तरीका था थोड़ा सा जिसको बोल सकते हैं ना कि रिलीजियस थे, थोड़ा सा कंजर्वेटिव आइडियोलॉजी को फॉलो करते थे और वो बड़े स्कॉलर थे, सबको ही जानते हैं, बहुत महान व्यक्तित्व वो थे। लेकिन नेहरू से जो है इस मुद्दे के ऊपर उन, उनसे थोड़ा सा अलग थे वो, कि नेहरू एकदम कोर हार्डकोर सोशलिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करते थे, लेकिन राजेंद्र प्रसाद जो है वो रिलीजन को इनको भी फॉलो करते थे। और जैसे बोलते हैं ना कि जो इंडिया में जो एक बिलीफ सिस्टम चलता है, एक टिपिकल इंडियन बिलीफ सिस्टम जो है उसको वो फॉलो करते थे। तो आंसर इसका होगा बी, राजेंद्र प्रसाद। बाकी तीन जो हैं वो सोशलिस्ट आइडियोलॉजी से जुड़े हुए थे।
तो सोशलिस्ट ग्रुप बोल सकते हैं कि ये इसमें नहीं थे। ठीक है, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आज ज़्यादा हो रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो ये कह रहे हैं कि कोर्स से हेल्प मिली थी, वीडियो से हेल्प मिली थी। सो थोड़ा सा पेशेंस प्लीज़ आप रखिए। Gandhi's salt march to Dandi, ये भी क्वेश्चन जो है मैंने कई बार पढ़ाया है मेरे हर प्लेटफॉर्म के ऊपर। कहाँ से ये स्टार्ट हुआ था? Kochrab Ashram, Ahmedabad textile mill, Ahmedabad jail, तो ये साबरमती आश्रम से स्टार्ट हुआ था, ये आपको पता ही है। और बहुत ही फेमस ये इवेंट है, एकदम ही सिंपल ये क्वेश्चन था, एकदम ही सिंपल, इसको आप वन स्टार भी दे सकते हो। नेक्स्ट है आईने अकबरी। देखो ये क्वेश्चन जो है आप इसको टफ कैटेगरी में डाल सकते हो, क्योंकि जो आईने अकबरी है वो तो कोई डिटेल में पढ़ेगा नहीं, और आईने अकबरी के विषय में जो भी कुछ आप पढ़ते हो उसमें यही आपको मिलता है कि इसके पांच वॉल्यूम थे। अकबरनामा का ये तीसरा, खुद जो है ये अकबरनामा का तीसरा पार्ट था, फाइनल पार्ट था आईने अकबरी अबुल फजल का। तो इसमें लेकिन ट्रिक क्या थी, इस क्वेश्चन को किस तरह से UPSC ने पूछा था, ये बिल्कुल सिंपल सा आपका लॉजिक जो है वो पता करना चाहा था। अगर आपको एक चीज़ ये पता है कि आईने अकबरी है किस चीज़ के बारे में, वो मेनली एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में है, वो उसी का आईना है एक तरह से, अकबर का जो एडमिनिस्ट्रेशन था उसके बारे में बताता है, उसके राज्य के बारे में, प्रशासन के बारे में, उन सब चीज़ों के बारे में। तो आईने अकबरी का जो ये सेंटेंस है इसमें क्या लिखा हुआ है कि आईने अकबरी जो है what it seek to promote, मतलब इसने किस चीज़ का प्रमोशन करना चाहा आईने अकबरी ने within the frontiers of Mughal state. तो आईने अकबरी लिखी गई थी तो वो कोई नेगेटिव चीज़ तो लिखेगी नहीं, है ना, वो कोई क्रिटिक तो था नहीं मुगल शासन का, वो तो उसी टाइम पे लिखा गया था। तो वो मुगल स्टेट के अंदर किस चीज़ को प्रमोट करेगी, ये लॉजिक आप लगाओगे तो इसको आसानी से आप कर पाओगे इस आंसर को, इस क्वेश्चन को। Social disharmony influenced by the whims of the nobility. देखो सोशल डिसहार्मनी को क्या ये प्रमोट करेगा? बिल्कुल नहीं। हालांकि ये चीज़ थी कि अपनी विम्स मतलब अपनी मनमर्जी चला रहे थे नोबल्स, और उन्हीं ने ही बेड़ा गर्क किया था मुगल एडमिनिस्ट्रेशन का सारा आगे चलकर। लेकिन अकबर के टाइम पर सोशल डिसहार्मनी को आईन अकबरी क्यों प्रमोट करेगी, सीधी सी बात है। Next, secession of provincial units from central rule. तो सेसेशन का मतलब है कि अलग कर देना, अलग हो जाना, खत्म कर देना रिश्ते को। तो क्या प्रोविंशियल यूनिट्स को खत्म कर दिया था सेंट्रल रूल से? ऐसा नहीं था, एडमिनिस्ट्रेशन को एफिशिएंट बनाने की बात थी। तो सेसेशन को बात को क्यों प्रमोट करेगा आईन अकबरी? सीधा गलत हो गया। तीसरा, social harmony with the support of a strong ruling class. और लास्ट है कि रूरल रिपब्लिक्स का रूल चलाना और मुगल सुजरे, मुगल सुजरेनिटी को, जो एक राज्य, एक जो राज था, एक छत्र, जो एक सेंट्रल पावर जो थी मुगल सुजरेनिटी, उसको क्या ओवरथ्रो करना प्रमोट किया था आईन अकबरी ने। बिल्कुल ऐसा भी क्यों होगा, बिल्कुल ही नहीं हो सकता। सीधा सिंपल आंसर है सी, कि सोशल हार्मनी को ये प्रमोट करना चाहते थे with the support of ruling class. यही आईन अकबरी का मेन उद्देश्य था, क्योंकि पॉजिटिव तरीके से उसने एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में सारा लिखा था, तो ये चीज़ें तो नेगेटिव है सारी, और सी सीधा सिंपल आंसर था इसका। अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो आप इसको सही कर सकते थे, ठीक है। तो ये टू स्टार क्वेश्चन था, लग रहा था बहुत टफ, लेकिन ये टू स्टार ही था। नेक्स्ट है, which of the following does Nirgun Bhakti refer to. Bhakti movement चला था इंडिया के अंदर मिडिवल टाइम के शुरुआत में, और सगुण निर्गुण, देखो ये निर्गुण निराकार ये जो वर्ड्स हैं ये हर कोई इंडिया में जानता है, हर कोई, इसकी ये कोई एक्सप्लेनेशन किसी को नहीं देना पड़ेगा इसके लिए। निर्गुण का मतलब भी आप समझोगे, मतलब इसका कोई गुण नहीं है, निराकार मतलब इसका कोई आकार नहीं है। शैवाइट्स जो थे शिव की पूजा करते थे, शिव की मूर्ति जो है शिवलिंग है, इनकी पूजा करते हैं। वैष्णवाइट्स जो थे वो वैष्णव धर्म को फॉलो करते हैं, श्री कृष्ण को। तो इनकारनेशन वर्शिप, इनकारनेशन का मतलब है अवतार की पूजा करना। राम कृष्ण ये सब जो है अवतार ही तो है, तो इनकी पूजा करना। निर्गुण का मतलब तो थोड़ा अलग हो गया। निर्गुण का मतलब क्या है कि abstract form of God worship. Abstract का क्या मतलब होता है, जो चीज आप दिखाई ना दे, फिजिकल ना हो, उसको आप छू ना पाओ, देख ना पाओ, ये सब चीज। तो गॉड का इस तरह का फॉर्म जो कि निराकार हो, निर्गुण हो, वो उसको आ, उसकी पूजा करना, उसकी भक्ति करना, वो निर्गुण भक्ति है। तो इसका सीधा सिंपल आंसर था डी, एकदम ही सिंपल क्वेश्चन था। वन स्टार या टू स्टार आप लगा लोगे, टू स्टार भी आप इसको दे सकते हो। जैसे मान लो यहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाओ इनकारनेशन वाले पे या शैवाइट वैष्णवाइट पे। नयनार्स अलवार्स ये आपको पता ही है ना, नयनार्स तो शिव भक्त थे और अलवार जो विष्णु भक्त थे, लेकिन उससे उसका मतलब है नहीं। यहाँ पर सीधी बात है कि एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म ऑफ गॉड, उसको वर्शिप करना। नेक्स्ट है, which of the following is not an audio file format. ये जो क्वेश्चन है ना, ये ऐसा है कि बेसिक नॉलेज अगर आप रखते हो तो भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे, और अगर आपने सिंपल ऑब्जेक्टिव्स प्रैक्टिस किए थे तो भी शायद आपने किया ही होगा। लेकिन आज का दिन जो है, आज आज का जो लाइफ है वो मल्टीमीडिया पे चलने वाला लाइफ है। दिन भर आप वीडियो भी देखते हो, गाने भी सुनते हो, ये सब करते हो ना आप, तो हर चीज़ में एक तो आपको दिखता है M P three, M P four, ये आपको दिखता ही है ना। जैसे एम पेग है, अब एम पेग जब भी आप आ, कोई वीडियो चलाते हो तो एम पेग फॉर्मेट पहले काफ़ी फेमस होता था, हालांकि आज के दिन तो आ, और बहुत सारे फॉर्मेट्स आ गए हैं, ठीक है, लेकिन एम पेग फॉर्मेट बहुत फेमस फॉर्मेट रहा था लगभग दस पंद्रह साल तक, और जो वीडियोस चलते थे ऑडियो और वीडियो दोनों चलते थे इसमें। विंडो मीडिया प्लेयर जो होता है उसके अंदर एमपेग का नाम आपने बहुत बार सुना होगा। तो उसमें M P three, M P four के जो क्रिएटर्स हैं उन्होंने ही एमपेग फॉर्मेट को बनाया था। एमपेग टू थ्री फोर ये भी आए थे। तो इसमें तो ऑडियो फाइल फॉर्मेट हो सकता है। डब्ल्यू ए वी ये आप बहुत बार सुनते ही हो, डब्ल्यू ए वी तो सबसे कॉमन फॉर्मेट होगा ऑडियो फाइल का। एस डब्ल्यू एफ, अब ये इस पे कंफ्यूजन है। S W F, S W F जो है वो एडोब फ्लैश प्लेयर जो होता है उसमें बहुत बार आप इसको देखते हो, और फ्लैश प्लेयर के अंदर वीडियोस जो है ना, मल्टीमीडियाज वीडियोस, ये काफ़ी एक्सेस होते हैं। और वेब फॉर्म, वेब के ऊपर जो है मल्टीमीडिया को डालने के लिए ये एस डब्ल्यू एफ फॉर्मेट जो है एडोब बहुत यूज़ करता है। तो इसमें वीडियो ऑडियो दोनों होते हैं, तो ऑडियो इसमें भी है, ऑडियो इसमें भी है, ऑडियो वेव में भी है। अभी जो M I D I, M I D I format जो है ना, मिडी फॉर्मेट, आपको, आपने अगर देखा हो आज दस पंद्रह साल पहले काफ़ी जो है इस फॉर्मेट की बात होती थी, जब रिंगटोन्स आती थी फ़ोन के अंदर मिडी फॉर्मेट के अंदर, तब इसका काफ़ी ज़्यादा नाम आपने सुना होगा। इसमें लेकिन आवाज़ नहीं होती थी, इसमें कोई ऑडियो नहीं होता था, इसमें रिंगटोन चलती थी या कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की आवाज़ आती है, लेकिन इसमें ऑडियो नहीं होता है। इसका आंसर होगा A, not an audio file, A इसका आंसर होगा। ठीक है, बहुत लोग इसको एस डब्ल्यू एफ कराए होंगे, लेकिन एस डब्ल्यू एफ जो है उसमें तो वीडियो होता है, ऑडियो भी होता है। ठीक है, तो सिंपल आंसर इसका था ए, एम I D I. हालांकि बहुत लोगों के लिए जो टेक्निकल, अ, इतने, अ, अवेयर नहीं होते हैं उनके लिए टफ भी मान सकते हो आप इसको। तो इसको आप, अ, थ्री या फोर स्टार भी दे सकते हो, क्योंकि एवरेज स्टूडेंट को अगर देखा जाए तो इसमें गलती होती है। तो फोर स्टार क्वेश्चन है, टफ क्वेश्चन है। नेक्स्ट है ट्रेड यूनियंस एक्ट नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स। ये चीज़ें मैंने बहुत डिटेल में आपको पिछले एक महीने में वीडियोस में पढ़ाई हैं। इसके अंदर ये बहुत सिंपल क्वेश्चन था, आप लॉजिक भी लगाते तो भी आप इसको कर सकते थे। कैसे? इसमें पूछा है कि कौन से कौन से डिस्प्यूट जो है वो ट्रेड डिस्प्यूट माने जाएंगे ट्रेड यूनियंस एक्ट के अंदर। तो सिंपल लॉजिक ये लगाते कि एम्प्लॉयमेंट है या नहीं है, या उसकी कोई कंडीशन है, या, अ, बाहर निकाल दिया गया किसी को, या कंडीशन जो है लेबर की, इन सभी चीज़ों के ऊपर डिस्प्यूट हो सकता है। तो अगर नॉन एम्प्लॉयमेंट आप इसको बाहर करते हो तो ये चीज़ जमेगी नहीं। कंडीशन ऑफ लेबर के ऊपर तो सबसे ज़्यादा डिस्प्यूट की बात आती ही है, कोई वेजेस की बात है या फिर काम करने की कंडीशन के ऊपर है, लेकिन एम्प्लॉयमेंट एंड नॉन एम्प्लॉयमेंट भी क्लियरली डिफाइन है इस एक्ट के अंदर। तो इस एक्ट को के डेफिनेशंस को पढ़ना भी ज़रूरी नहीं है, आप वैसे भी इस क्वेश्चन को कर सकते थे, सिंपल क्वेश्चन था। क्योंकि देखो ये वन स्टार क्वेश्चन है, क्यों एकदम सिंपलेस्ट क्वेश्चन क्यों हो गया? क्योंकि अगर इसका जो ऑप्शंस का खेल देखोगे ना, इसमें भी आपको बिल्कुल ही आसानी है, क्योंकि कंडीशन ऑफ लेबर के ऊपर तो सबसे ज़्यादा डिस्प्यूट होते ही हैं। इसका मतलब थ्री तो होगा ही होगा, इसमें भी थ्री है, इसमें भी थ्री है, इसमें भी थ्री है, तीन तीन में थ्री है, और जो एक बचा उसमें वन ओनली लिखा हुआ है। तो सिर्फ एम्प्लॉयमेंट के ऊपर डिस्प्यूट थोड़ी होता है, डिस्प्यूट तो इसके ऊपर भी होता है। इसका मतलब ए जो है ना, ए जो है वो गलत होगा, मतलब ये सही हो ही नहीं सकता है, और बाकियों में तीनों में तीन तीन, अ, दे रखा है। अब एम्प्लॉयमेंट रहेगा या नहीं रहेगा, या नॉन एम्प्लॉयमेंट के कंडीशन में भी डिस्प्यूट होगा ही होगा, तो सारी ही कंडीशन बिल्कुल ऐसी होगी कि जिसपे डिस्प्यूट हो सकते हैं आराम से। तो ट्रेड यूनियंस एक्ट 1926 वाला जो है उसके अंदर डेफिनेशन में डिस्प्यूट क्यों नहीं माना जाएगा, सभी को माना जाएगा, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा इसका सी, 1 2 एंड 3, सी इसका आंसर होगा। ठीक है, ये देखो अगर एक्ट की बात करें तो इसमें लिखा हुआ है trade dispute means any dispute between employer and workman और बिटवीन वर्कमैन एंड वर्कमैन और between employers and employers which is connected with the employment और नॉन एम्प्लॉयमेंट और the terms of employment और the conditions of the labour. मतलब सब लिखा हुआ है, बिल्कुल क्लियरली लिखा हुआ है। क्वेश्चन जो पूछा UPSC ने उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं हो, इसलिए एकदम ऐसे कैसे उठा के उससे पूछा गया, जो कि बात एक्ट में लिखी हुई है। ठीक है, तो डेफिनेशंस वाला जो पार्ट है सेक्शन 2 जो है उसमें टू जी में ये चीज़ दी हुई है कि इन सभी के ऊपर जो डिस्प्यूट है उसको डिस्प्यूट माना जाएगा ट्रेड डिस्प्यूट। नेक्स्ट है minimum number of members required for registration of a trade union. देखो ये चीज़ भी मैंने पढ़ाई थी आपको, ठीक है, ये भी क्वेश्चन, अ, वहाँ से आया है जो मेरे वीडियोस से आया है। उसमें साफ मैंने बताया था कि मिनिमम कितने होने चाहिए ट्रेड यूनियन को रजिस्टर करवाने के लिए, तो वो है 7 मेंबर्स। ये आईआर कोड में भी है, उससे पहले वाले एक्ट में भी था कि 7 मेंबर्स जो है मिनिमम होने चाहिए अगर रजिस्ट्रेशन करवाना है तो ट्रेड यूनियन का। सिम-, सिंपल सी इसका आंसर था। ठीक है, जो मैं आपको बता रहा हूं टिक लगा लगा के उसी को आंसर मानना, जो पहले से कुछ, अ, टिक हैं उनको मत मानना। ये देखो mode of registration any 7 और मोर, ये तो है एक्ट के अंदर दिया हुआ, ठीक है, कि 7 या उससे ज्यादा जो है ट्रेड यूनियन को रजिस्टर कराने के लिए जरूरी है। और जो नए आईआर कोड के अंदर जो मैटर है उसके अंदर भी ये दिया हुआ है एनी 7 और मोर मेंबर्स। ठीक है, और अगर कोई इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट की बात है तो सेकंड प्रोविजन ये भी दिया हुआ है कि कम से कम 10% जो है वो उसके मेंबर होने चाहिए। लेकिन जहाँ पर ट्रेड यूनियन को रजिस्टर करवाने की बात है उसके अंदर मिनिमम पूछा है तो 7 होगा, और आपके ऑप्शन में भी देखो 2 3 7 10 दे रखे हैं, तो 7 इसका आंसर है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन ये था, 2 स्टार ये क्वेश्चन था क्योंकि हमने डिस्कस किया हुआ है। नेक्स्ट है कंट्रोल्ड इंडस्ट्री। देखो इसमें भी अगर आप दिमाग लगाते ना तो ये भी एक सिंपल क्वेश्चन था। हालांकि हो सकता है कुछ लोग कंफ्यूज भी हुए होंगे इसके अंदर। देखो ऑप्शंस पढ़ें तब पता लगता है। ए को छोड़ो, बी को पढ़ो। Any industry the control of which by the state has been declared by any state act to be expedient in the public interest. तो पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर तो सारे ही ऑप्शंस में दिया हुआ है, लेकिन कंट्रोल्ड इंडस्ट्री एक टर्म, अ, जो है ना वो यूज हो रहा है, एक बड़ा टर्म हो गया ना एक्ट्स में जहां लिखा जा रहा है कि कोई भी, अब एक्ट्स कौन से, सेंट्रल एक्ट्स हैं जो हमने पढ़े हैं, स्टेट के एक्ट तो हमने पढ़े भी नहीं सिलेबस में, वो आपसे पूछेंगे अभी क्यों UPSC सेंट्रल एक्ट को पढ़ेगा। और सेंट्रल एक्ट के अंदर जो है मेनली यूनियन जो है, अ, वो है वो ऑथोराइज होता है अधिकतर चीज़ों के अंदर, ये भी हमने पढ़ा था। और जो कंट्रोल्ड इंडस्ट्री है तो किसी स्टेट के अंदर कोई इंडस्ट्री को कंट्रोल करने के लिए थोड़ी, अ, अ, जो है अलग से स्पेसिफाई किया जाएगा, वो तो किसी स्टेट एक्ट, एक्ट के अंदर बात होगी। सेंट्रल एक्ट के अंदर तो मेनली जनरली सेंट्रल ऑथोराइज्ड है। तो सीधा अगर आंसर देखें तो ए इसमें हो जाएगा कि यूनियन ही डिक्लेयर करेगा, सेंट्रल एक्ट से डिक्लेयर करेगा उसका कंट्रोल, और वो पब्लिक इंटरेस्ट में होना चाहिए। तो जहां हम कंपेयर करेंगे कोई स्टेट डिक्लेयर करे या यूनियन डिक्लेयर करे और कौन से एक्ट के थ्रू हो, तो इसमें तो कंट्रोल्ड इंडस्ट्री के जहां पर बात है वहां पर तो सेंट्रल एक्ट ज्यादा प्रेफर करेगा कोई भी आंसर देने के अंदर, और यूनियन ही उसके अंदर ऑथोराइज होगा। जब कंपेयर करेंगे यूनियन और स्टेट को तो कंट्रोल्ड इंडस्ट्री बताई जा रही है। ये हमने, अ, जो एक्ट के अंदर जो मैंने कोर्स में डिटेल दिए थे लेबर कोर्स में, उसमें तो मैंने दिया ही था, कोर्स में तो मैंने पढ़ाया था StudyIQ के अंदर। और यहाँ पर भी जो है अगर आप देखेंगे तो सीधी सी बनी बात है कि यूनियन जो है ना वो सेंट्रल एक्ट से डिक्लेयर करेगा कंट्रोल्ड इंडस्ट्री को। म्यूनिसिपल बॉडीज की तो बात ही रह गई, जहाँ स्टेट और यूनियन तक के लेवल की बात हो रही है तो म्यूनिसिपल बॉडीज क्यों उसको, अ, कंट्रोल्ड बताएं, बताएंगी। इंडस्ट्री है, बड़ी इंडस्ट्री कंट्रोल हो रही है, इसका मतलब तो सेंटर ही एम्पावर्ड है। इंडस्ट्री कोई छोटी मोटी चीज़ तो होती नहीं, कोई फैक्ट्री की बात तो है नहीं, इंडस्ट्री की बात है, बड़ी इंडस्ट्री की बात है, ठीक है। तो डी और ए में आपको कंफ्यूजन हो सकता था, लेकिन कंट्रोल्ड इंडस्ट्री जो है उसमें यूनियन ही बताता है और सेंट्रल एक्ट के अकॉर्डिंग ही बताता है कि ये कंट्रोल्ड इंडस्ट्री होगी और ये पब्लिक इंटरेस्ट में है। तो EPFO हमारा मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के अंडर आता है, सारा सेंटर का ही मामला है और ये लॉजिक बैठता है। तो अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो भी आप इसको कर सकते थे, मेरा कहने का मतलब ये है। बाकी क्वेश्चन जो है थोड़ा सा टफ कैटेगरी में ही मानेंगे हम इसको, और 4 स्टार मैं इसको दूंगा यहाँ पर। नेक्स्ट है ये देखो, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 का था, उसमें सेक्शन 2 में ये चीज़ लिखी हुई है कि controlled industry means any industry the control of which by the union has been declared by any central act to be expedient in the public interest. अब ये जो बड़े-बड़े एक्ट्स जो आपने पढ़े होंगे ना, उसमें डेफिनेशंस, एम्प्लॉय की डेफिनेशन, एम्प्लॉयर की डेफिनेशन, ये तो हम आपने पढ़ी ही होगी, और वहीं पर ये शुरुआती में ही दिया हुआ होता है। तो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के शुरुआत में सेक्शन 2 में डेफिनेशंस हैं, उसमें ये शुरुआती लाइंस में ये लिखी हुई है कंट्रोल्ड इंडस्ट्री वाला। नेक्स्ट है which one of the following denotes a sequential electronic circuit that is used in used to store one bit of information. इन एक बिट का इंफॉर्मेशन यूज करने के लिए सीक्वेंशियल सर्किट की बात है। देखो ये, अ, टफ क्वेश्चन ही होगा, अगर आपको कहीं ऑब्जेक्टिव में टकरा गया होगा तो, तो ये ठीक है, और कोई इस बैकग्राउंड के होंगे तो उनके लिए तो बिल्कुल, अ, ये आसान क्वेश्चन होगा, लेकिन एवरेज स्टूडेंट के लिए ये क्वेश्चन थोड़ा टफ था, टफ था। इसका आंसर फ्लिप फ्लॉप था, और फ्लिप, फ्लिप फ्लॉप जो है वो ऐसे सीक्वेंशियल सर्किट होते हैं जो एक बिट का इन्फॉर्मेशन को स्टोर करते हैं। तो इसका आंसर फ्लिप फ्लॉप था। उसके हिसाब से अपना इवेलुएट कर लेना, नंबर जो है नेगेटिव हुआ है या पॉजिटिव हुआ है वो अब लगा लेना। अगर सही हुआ है तो ढाई मार्क जोड़ लेना, गलत हुआ है तो पॉइंट एट थ्री थ्री कम कर देना। ठीक है, ये क्लॉक कंट्रोल्ड मेमोरी डिवाइस होती है फ्लिप फ्लॉप, एक बिट का इंफॉर्मेशन ये स्टोर करता है। नेक्स्ट है निर्गुण भक्ति, ये हमने पहले पढ़ लिया है, ठीक है, ये एब्स्ट्रैक्ट गॉड, अ, का फॉर्म था, उस, ये डी इसका आंसर था। नेक्स्ट है ड्राइवर जो होता है, डिवाइस का ड्राइवर। अब देखो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर आप टेक सेवी हैं और थोड़ा सा अवेयरनेस रखते हैं आज की नॉर्मल लाइफ के अंदर, आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो इन चीज़ों के लिए आप बिल्कुल नॉलेज आपको होना चाहिए कि जैसे आप प्रिंटर जोड़ते हो है ना कंप्यूटर में, तो उसके साथ एक सीडी आती है, उसका, आ, ड्राइवर आपको डालना पड़ता है, उसके बिना वो चलता नहीं है, है ना। ऐसे ही कोई अगर वाईफाई जैसे कनेक्ट करते हो सीपीयू में तो भी उसमें ड्राइवर डलता है, और ड्राइवर डलते ही हैं, अ, अधिकतर डिवाइसेस के अंदर जो अलग से जोड़ी जाती हैं, आउटपुट डिवाइस जो होती हैं। तो ये काम क्या करता है एक्चुअली? अब अगर आपने नहीं भी पढ़ा है ना और सिंपल नॉलेज आपको है कि भाई ड्राइवर डाला जाता है, प्रिंटर जोड़ते हैं तो उसमें ड्राइवर डालते हैं, तो ये मेनली ये काम करता है कि वो जब आप ड्राइवर डालते हो तभी आप उसको चला पाते हो। प्रिंटर का आप अगर ड्राइवर इंस्टॉल नहीं किया तो आप उससे प्रिंट नहीं कर पाओगे। तो प्रिंट कर, करने का मतलब क्या होता है कि आपने कमांड दी और आपका प्रोसेसर उसको आगे बढ़ा रहा है कमांड को, और वो प्रिंटर उसको प्रिंट कर रहा है, मतलब वो उसको कमांड दे रहा है ना प्रिंटर को, आपका सीपीयू। सीपीयू को आपने इनपुट दिया और आप जो, सॉरी, जो, जो आपका, अ, कंप्यूटर है उसको आपने इनपुट दिया और वो प्रिंटर को आदेश दे रहा है उसको प्रिंट करो, तो वो कम्युनिकेट कर रहा है ना उसको। ये ऑप्शन आप पढ़ोगे, interprets input provided by user into computer usable form. तो कंप्यूटर को यूज करने के लिए हमारा इनपुट क्या है, जैसे मान लो मैंने क्लिक किया, अब उसको समझने के लिए कंप्यूटर को क्या, अ, डिवाइस के, अ, ड्राइवर की जरूरत, जरूरत पड़ेगी? नहीं, ड्राइवर तो बाहर से कोई चीज़ जोड़ते हैं हार्डवेयर, उसमें डालना पड़ता है उसकी। भाई कई बार बोलते हैं ना इसका ड्राइवर उड़ गया, ड्राइवर डालो दोबारा से, वही चीज़ है। तो ये बैठते ही नहीं है उन चीज़ों के अंदर।
बाहर की जो अलग से जोड़ी जाती है उसको कम्युनिकेट करने के लिए ये फैसिलिटेट करता है। डी इसका आंसर होगा, सिंपल सा है, ठीक हो, ठीक है। आउटपुट डिवाइस के अंदर सीधे इनपुट थोड़ी जाते हैं, इनपुट तो आपके कंप्यूटर में जाएंगे, वहां से आउटपुट डिवाइस में जाएगा, तो इसलिए सी भी नहीं होगा, ए भी नहीं होगा और डी इसका आंसर हो जाएगा। तो बहुत लोगों को ये टफ भी लगा होगा जो टेक्नोलॉजिकल बैकग्राउंड से नहीं है या फिर जो नॉर्मली कंप्यूटर वगैरह में इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, थोड़ा टफ मान सकते हो आप, इसको फोर स्टार दे सकते हो। ये मैंने लिख दिया यहाँ पर कि डिवाइस ड्राइवर का क्या काम होता है। ड्राइवर इंस्टॉल होते हैं हमेशा ही, आप ध्यान दोगे कंप्यूटर में, जब भी आप नया कंप्यूटर इंस्टॉल करते हो तो भी उसमें ड्राइवर इंस्टॉल होते हैं। वो इसलिए होते हैं कि जो जो आपके आउटपुट डिवाइसेस हैं उस वो उस वो काम कर पाएँ, ठीक है। आप जैसे जॉयस्टिक यूज़ करते हो, गेम वगैरह खेलते हैं कई बार, तो उसके लिए भी ड्राइवर डलता है, उसके बाद ही आप उसको यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट है आइन अकबरी, ये भी हमने पढ़ लिया है, सी इसका आंसर था, ये आइन अकबरी का यहाँ डिटेल दिया है। नेक्स्ट है, ये शायद ओवरलैप हो गया है, इसमें देखो ये है कि धुबरी और फुलबारी के बीच में जो ब्रिज बनाया है ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर, ये कौन से दो स्टेट्स को जोड़ता है। इतना आसान शायद कोई दूसरा क्वेश्चन होगा ही नहीं, बिल्कुल ही वन स्टार क्वेश्चन था ये, क्योंकि ये न्यूज़ में रहा था, इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा है हाईलाइट आया था, प्रधानमंत्री मोदी जी का काफ़ी न्यूज़ भी इसमें आया था कि ब्रह्मपुत्र नदी के अक्रॉस ये बन रहा है, एक तरफ असम है, एक तरफ मेघालय है, और उनको जोड़ रहा है। तो ये देखो, ये असम का धुबरी है, ये फुलबारी है मेघालय का, और इनको ये जोड़ेगा। और बिल्कुल ही सिंपल सा ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट है फॉर्मेट की बात है, तो ये भी आ, मैंने आपको बता दिया, मीडिया फॉर्मेट है, ये रिपीट हो गया है। ये देखो, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का डिजिटल इंटरफेस होता है ये, M I D I, musical instrument digital interface, इसमें ऑडियो फाइल नहीं होती है रेगुलर। नेक्स्ट है कौन सा वाला इसमें रजिस्टर जो है वो यूज किया जाता है नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए, उसका ट्रैक कौन सा रखता है। ये भी टफ क्वेश्चन हो गया, अगर आपने इसके कहीं उसमें पढ़ा है प्रैक्टिस में कंप्यूटर वाले में तो आपको हो सकता है क्या ये पता हो, बैंक बैंक के एग्जाम वगैरह में आता रहता है तो हो सकता है आपको पता हो, लेकिन वैसे कोई सिर्फ जनरल तैयारी कर रहा है उसके लिए थोड़ा टफ था ये, या फिर आपने कंप्यूटर की तैयारी नहीं करी तो टफ था। तो इसका आंसर होगा प्रोग्राम काउंटर, सी। ये देखो प्रोग्राम काउंटर जो है ये इसका सही आंसर है। इसमें ये एक्चुअली स्टोर करता है नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का एड्रेस कि भाई अगला इंस्ट्रक्शन क्या फॉलो करना है मुझे, उसको एग्जीक्यूट करवाता है ये, ठीक है। ये इंक्रीज हो जाता है, इसमें एक नंबर इंक्रीज हो जाता है और उसके हिसाब से फिर ये नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन तक पहुंचता है और उसको एग्जीक्यूट करता है। तो प्रोग्राम काउंटर इसका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट है कौन सा वाला लैंग्वेज ट्रांसलेटर नहीं है। जब कंप्यूटर्स आप पढ़ते हो ना तो सबसे बेसिक चीज आप ये पढ़ते हो, machine language, high level language, ये सारा। और उसके अंदर तीन जो हैं वो ट्रांसलेटर होते हैं, असेंबलर, इंटरप्रेटर और कंपाइलर। लिंकर जो होता है ना वो ट्रांसलेटर नहीं होता है, याद रखना। असेंबलर, इंटरप्रेटर और कंपाइलर, ये तीन एकदम बेसिक नॉलेज है कंप्यूटर का और एकदम टू स्टार क्वेश्चन ये था। तीन डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रांसलेटर होते हैं। कंपाइलर जो कि हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। इंटरप्रेटर जो होता है वो भी कंपाइलर की तरह ही होता है, हाई लेवल को लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। असेंबलर जो होता है ना वो मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है असेंबली लैंग्वेज को, ठीक है। तो ये तीन बेसिक नॉलेज है कंप्यूटर का, तीन बताए जाते हैं शुरुआत में ही कि ये तीन टाइप्स ऑफ ट्रांसलेटर होते हैं जो कंप्यूटर्स में यूज होते हैं। नेक्स्ट है अडोलेसेंट फैक्ट्रीज एक्ट के अकॉर्डिंग, मैंने आपको फैक्ट्रीज एक्ट का भी डिटेल पढ़ाया था, कोर्स में पढ़ाया था और लेसन्स में भी ये पढ़ाया था, और उसके अंदर ये, ये पॉइंट लिखा हुआ था कि अडोलेसेंट, अ, जो होते हैं वो भी, अ, एक कैटेगरी होती है, क्योंकि जब हमने ट्रेड यूनियन वाला पढ़ा था, उसमें मेंबरशिप पढ़ा था, तब भी मैंने आपको बताया था कि 18 से कम वाले एज के, अ, जो, अ, एडोलेसेंट होते हैं वो भी मेंबर बन जाते हैं, बन सकते हैं, ये अलाउड है। लेकिन कंडीशन होती है अलग-अलग कि भाई वो, अ, उनको हैजर्डस काम में नहीं डाल सकते हो आप, और टाइमिंग होता है उसके हिसाब से ही आप उनको काम पे लगा सकते हो, नाइट शिफ्ट में यूज़ नहीं कर सकते हो। तो फैक्ट्रीज एक्ट के बेसिक्स में ये चीज़ है कि 15 साल से लेकर 18 साल तक के बच्चे को एडोलेसेंट माना जाता है। बहुत लोग उसको 14 कराएंगे लेकिन ये 15 है, ठीक है, ए इसका आंसर होगा। डेफिनेशन जो है शुरुआत में जो दी हुई है उसके अंदर लिखा हुआ है फैक्ट्रीज एक्ट 1948 में a child as a person who has completed her 15 years of age but has not completed 18 years of age, ये एडोलेसेंट कैटेगरी मानी जाती है फैक्ट्रीज एक्ट के अकॉर्डिंग। और सुबह 6 बजे से लेकर शाम के 7 बजे तक ही इनसे आप काम करवा सकते हो, 7 से लेट नहीं। नेक्स्ट है स्वतंत्र पार्टी के फाउंडर कौन थे?
अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट है और इस पर UPSC बहुत क्वेश्चन पूछता है। जैसे मद्रास महाजन सभा मैंने आपको पढ़ाया था, ऐसे ही स्वतंत्र पार्टी है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज है जो UPSC बार बार पूछता है। सी राजगोपालाचारी जो थे, इन्होंने ये पार्टी स्टार्ट करी थी उन्नीस सौ उनसठ से लेकर 1974 तक। ये क्लासिक लिबरल पॉलिटिकल पार्टी की तरह रही थी और सी राजगोपालाचारी की डेथ के बाद में इसका डिक्लाइन हो गया था, ठीक है। ये जो है ना, मतलब जो आइडियोलॉजी इनकी थी स्वतंत्र पार्टी वालों की, वो ये थी कि थोड़ा कैपिटलिज्म को भी सपोर्ट किया जाए, लेकिन लेजिस फेयर में बिलीव नहीं करते थे, बिल्कुल फ्री मार्केट में बिलीव नहीं करते थे, लेकिन लाइसेंस राज को खत्म करना चाहते थे। और रिलीजन बेस्ड पार्टी ये नहीं थी, स्वतंत्र जो है वो रिलीजन बेस्ड पार्टी नहीं थी, इसलिए भारतीय जनसंघ से ये अलग थे और थॉट्स में लिबरल भी थे और सोशलिस्ट भी थे, ठीक है। लेकिन नेहरू वाला जो सोशलिज्म जो था, जो था ना, उससे जो है राजी नहीं थे सी राजगोपालाचारी, थोड़े से इनके डिफरेंसेस आ गए थे नेहरू से, इसलिए अलग होकर इन्होंने ये पार्टी बनाई थी। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट था और सी राजगोपालाचारी ने स्वतंत्र पार्टी स्टार्ट करी थी। नेहरू ने यह भी कहा था इस, इसका क्रिटिसिज्म करते हुए स्वतंत्रता पार्टी का कि ये लोग जो हैं मॉडर्न लाइंस पे नहीं चलना चाहते हैं और जो मिडल एजेस थी जहां पर लॉर्ड्स कैसल्स होते थे, जमींदार होते थे, सामंत सामंतवाद जो था, ये एक तरह से उसको सपोर्ट करते हैं। नेहरू ने ये कहा था स्वतंत्र पार्टी के लिए कि इनका जो सिस्टम है वो इस चीज़ को सपोर्ट करता है, सामंतवादी व्यवस्था को, जो कि हमारे देश के लिए सही नहीं है, उसको हमने बहुत भुगता है बहुत सालों तक। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात थी। सी राजगोपालाचारी जो है वो पहले आज़ाद भारत के गवर्नर जनरल थे और नेहरू से बाद में इनका थोड़ा आइडियोलॉजिकल डिफरेंस हुआ था। नेक्स्ट है गर्म हवा सर्द हवा। देखो ये न्यूज़ में रहा था और आप न्यूज़ देखते हो, टीवी भी देखते हो, इवन जो न्यूज़ चैनल्स हैं जो घटिया हैं इंडिया एकदम ही, उनको भी देखते हो, उसमें भी इसका नाम आया था और Current Affairs में तो रहा ही था। बीएसएफ जो है उसने राजस्थान में ये स्टार्ट किया था। देखो सर्द हवा और गर्म हवा ये मौसम के अकॉर्डिंग होता है वहाँ पर, क्योंकि सर्दियों में एकदम सर्दी हवा चलती है, जो रेगिस्तान एरिया है जहाँ बॉर्डर है, है ना, तनोट माता वाला आपने नाम सुना होगा, एक मंदिर है, तो बीएसएफ के जो जवान है उसके बहुत मानते हैं उसको, तो वहाँ के एरिया से ये न्यूज़ आती है, गर्म हवा सर्द हवा ऑपरेशन ये बीएसएफ का होता है।
ठीक है, ये जनवरी में आया था न्यूज़, सर्द हवा जो है उन्होंने स्टार्ट किया था ऑपरेशन सिक्योरिटी के लिए, और गर्मियों में गर्म हवा होता है। नेक्स्ट है डेफिनेशन। ये सिंपलेस्ट होगा जो मैंने आ, सारी चीज़ें बताई थी आपको, डेफिनेशन भी बताई थी मैंने आपको पूरा, ये भी डिफरेंस बताया था कि लॉकआउट क्या होता है, स्ट्राइक क्या होता है, क्लोजर क्या होता है, ये सारे मैंने वीडियो में भी कवर किए थे बिल्कुल क्लियरली, और कोर्स में भी मैंने आपको ये पढ़ाया था। तो क्लोजर का मतलब यही है, ए में तो वन ही होगा, बी जो है वर्कमैन उसका डेफिनेशन भी यही है, मतलब ए में वन होगा, बी में टू होगा, सी जो है स्ट्राइक, स्ट्राइक कोई टेम्पररी क्लोजिंग बाय मैनेजमेंट नहीं होता है। मैनेजमेंट जब आ, बंद करता है ना टेम्पररी, तो वो तो लॉकआउट होता है। तो इसका मतलब डी में थ्री होगा और सी में हो जाएगा फोर, तो वन टू फोर थ्री, तो ए इसका आंसर होगा। तो स्ट्राइक एम्प्लॉय करते हैं, लॉकआउट एम्प्लॉयर करता है। नेक्स्ट है एट्थ स्केड्यूल में कौन सी लैंग्वेज नहीं आती है। एकदम ही सिंपल क्वेश्चन था, Current Affairs में आपने पढ़ा है तो भी ये आप कर सकते थे। जब ये लद्दाख जम्मू कश्मीर वाला जो इशू हुआ है, जब से थ्री आर्टिकल तीन सौ सत्तर को जो है किया गया, हटाया गया है और वहाँ पर यूनियन टेरिटरीज बन गई हैं, तो ये लैंग्वेज का मुद्दा वहाँ पर उठा था, एजुकेशन डिपार्टमेंट ने उठाया भी था। और भोटी जो लैंग्वेज लैंग्वेज है वो लद्दाख रीजन में बोली जाती है, तो वो एट्थ स्केड्यूल में कोई लैंग्वेज नहीं है, डोगरी है, मैथिली है, संथाली है। तो बहुत बार इन पे क्वेश्चन पूछा जाता है और बाईस लैंग्वेजेस हैं इनके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आता है। डोगरी और ये संथाली ये लेटेस्ट जोड़ी गई थी, तो इसलिए ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है। टू स्टार क्या, इसको वन स्टार ही आपको देना चाहिए, इतना सिंपल क्वेश्चन है ये। आंसर इसका बी। नेक्स्ट है ट्राई सर्विस कंटिंजेंट। ये भी एकदम simple question, one star question news में था कि बांग्लादेश के 50 साल हुए थे और उनका ट्राई सर्विस कंटिंजेंट जो है वो हमारे रिपब्लिक डे, रिपब्लिक डे के परेड में शामिल हुआ था। तो इसका आंसर है डी, बांग्लादेश। एकदम सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है, इससे सिंपल क्वेश्चन नहीं हो सकता है। तो देखो कितने सारे सिंपल क्वेश्चन जो हैं हम डिस्कस कर चुके हैं। नाओमी ओसाका, ये जो स्पोर्ट्स के अंदर कई बार हम इन्फॉर्मेशन को इग्नोर करते हैं, लेकिन हमेशा देखो क्रिकेट में इंडिया आगे है और टेनिस जो है इंपॉर्टेंट प्ले है, और अभी तो ओलंपिक्स से बहुत क्वेश्चन जो आपको Civil Service के Prelims में भी मिलेंगे। तो ये आपने Current Affairs में पढ़ते हो तो आपने देखा होगा कि जेनिफर ब्रैडी जो अमेरिका की है उनको हराया था फाइनल में। इससे पहले सेरेना विलियम्स को सेमीफाइनल में, फाइनल में हराया था, तो उसका कोई कुछ लोगों को याद होगा क्योंकि बहुत हाइप क्रिएट हुआ था उस टाइम पर। लेकिन फाइनल में जेनिफर ब्रैडी थी उनके सामने और उनको हराया था नाओमी ओसाका ने। तो जापान के लिए एक बड़ी विक्ट्री थी, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया और सिंपल क्वेश्चन था। एक थ्री स्टार आप इसको दे सकते हो कि आपको याद ना रहे, है, है ना, क्योंकि रिसेंट में नाओमी ओसाका का यूएस ओपन में थोड़ा सा दिक्कत हुई थी और वो ज़्यादा न्यूज़ Current Affairs में थी, लेकिन ये जनवरी का Current Affairs था, बड़ा इंपॉर्टेंट था फरवरी का।
ये नाओमी ओसाका है और ये ब्रैडी हैं। नेक्स्ट है गांधी एज महात्मा। देखो Current Affairs में इंडियन एक्सप्रेस में ये इशू आया था जब ये चौरी चौरा वाले इंसिडेंट की बात चल रही थी, उसके ऊपर कुछ कंट्रोवर्सी उठी थी, मीडिया में आया था, तो उसमें इसका मेंशन आया था शाहिद अमीन का एक ऐसे लिखा हुआ है गांधी एज महात्मा, बड़ा ही फेमस ऐसे है, एकेडमिक एरिया में जो है बहुत लोग इसको जानते हैं। शाहिद अमीन बड़े हिस्टोरियन रहे हैं, तो इन्होंने लिखा था गांधी एज महात्मा, तो बीस का आंसर होगा शाहिद अमीन। नेक्स्ट है गांधी जी से एक और क्वेश्चन। देखो गांधी जी पे बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं इस बार। पहला मेजर पब्लिक अपीयरेंस, ये भी न्यूज़ में इशू रहा था 2019 में ज़्यादा आया था न्यूज़ में, जब अलीगढ़ और जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जामिया, इनके ऊपर कुछ कंट्रोवर्सीज हुई थी, तब ये बात उठी थी। बीएचयू के कॉन्टेक्स्ट में ये बात आई थी। बीएचयू में जो है पहला 1915 में अपीयरेंस हुआ था गांधी जी का, और पहला मेजर अपीयरेंस उसको कहा गया था, क्योंकि खेड़ा चंपारण ये तो बाद में हुए थे, 1915 में नहीं हुए थे, तो इससे आप इन दोनों को रूल आउट कर सकते हो। बॉम्बे यूनिवर्सिटी और बना बीएचयू, इन दोनों में कंफ्यूजन है, लेकिन अगर आपने गांधी की हिस्ट्री को अच्छे से पढ़ा है और गांधी इतना इंपॉर्टेंट इशू है, गांधी का जो टॉपिक है हमारे एग्जाम्स के अंदर और इंडिया की हिस्ट्री के अंदर, और हर तरह से मतलब गांधी एक आइकन है, इंडिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल आइकन जो है वो महात्मा गांधी ही हैं, तो भी आपको ये पढ़ा हुआ होना चाहिए। और ये न्यूज़ में रहा था। बीएचयू इसका सिंपल आंसर है डी। मदन मोहन मालवीय ने उन, उनको इनवाइट किया था, और जो बीएचयू से रिलेशन रखते हैं, जो जानते हैं, उनको तो ये सिंपल पता ही होगा, ठीक है। बहुत ही एक फेमस इशू है वहाँ का बीएचयू का। तो साउथ अफ्रीका अफ्रीका से जब वो 1915 में आए थे तो मदन मोहन मालवीय ने उन्हें जो है बीएचयू की ओपनिंग सेरेमनी में बोलने के लिए बुलाया था। वो स्टार्टिंग ईयर था बीएचयू के लिए। एक जीबी में कितना इन्फॉर्मेशन होता है? अब देखो ये क्वेश्चन अगर आपने नहीं किया ना तो संन्यास भी ले लोगे तो भी शांति नहीं मिलेगी आप। जब से आप बच्चे होंगे, जब से आप कंप्यूटर्स थोड़ा बहुत किसी ने बचपन में पढ़ाया होगा ना, तो पहली चीज़ ये होती है बाइट, बिट, एक एम बी, एक के बी कितना होता है, kilobyte, megabyte, terabyte, terabyte, ये सब जो है ये सबको पता है कि एक एम बी में एक हज़ार चौबीस के बी होते हैं और एक जी बी में, गीगाबाइट में जो है एक हज़ार चौबीस एम बी होते हैं। मूवीज़ आप डाउनलोड करते हो, देखते हो, और ये हर टाइम आपके सामने रहता है। टेलीग्राम खोलो, कुछ भी खोलो, हर जगह, सब जगह आपको पता है कि एक हज़ार चौबीस एम बी ही एक गीगाबाइट होता है, ठीक है। गंगाधरी शक्तिमान है। नेक्स्ट है एक और क्वेश्चन ऐसा ही, मतलब क्या कहें और क्या इससे सिंपल पूछ सकता है UPSC कि वेब ब्राउजर कौन सा नहीं है। Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome, Fedora बच गया, ठीक है। अब ये भी आपने नहीं किया ना तो वैसे भी जिंदगी नश्वर तो है ही, खत्म तो होनी है, ये भी आपको नहीं आया। सिंपल क्वेश्चन था।
सेल्वेटोर मुंडी ये न्यूज़ में रहा था, ये ऐसे आया था कि 2017 में इसका इशू आया था कि दुनिया की सबसे फेमस पेंटिंग ये रही है लियोनार्डो दा विंची की, जिसकी सबसे बड़ी बोली लगी थी। फिर इसकी कॉपी चोरी हुई थी और इटली की पुलिस ने फिर से इसको ढूंढा था, मिल गया था उनको। तो ये जनवरी में इशू आया था न्यूज़ में, काफ़ी फेमस रहा था। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग इशू था, आपने एक बार भी कहीं पढ़ा है तो खूब नाम आया था, the lost Leonardo, lost Leonardo ये आया था। तो डी इसका सिंपल आंसर था और ये टू स्टार क्वेश्चन ही था, क्योंकि अगर आप सिंपल न्यूज़ भी पढ़ते हो ना तो ये ज़रूर आया था, और वैसे भी फेमस रहा था सोशल मीडिया वगैरह के ऊपर काफ़ी ज़्यादा। तो सल्वातोर मुंडी जो है सेवियर ऑफ द वर्ल्ड, ये बहुत फेमस पेंटिंग है और सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड 450 मिलियन डॉलर में ये ऑक्शन हुई थी 2017 में। नेक्स्ट है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स, ये मैंने आपको पढ़ाया भी था। मिलिट्री स्ट्रेंथ रैंकिंग में इंडिया का फोर्थ स्थान इन्होंने दिया था, सबसे ऊपर यूएस था। ये वो था कि भाई कितने कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हैं, कितने अटैक हेलीकॉप्टर हैं, कितने कैरियर्स हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर्स, कितने सबमरीन हैं, टैंक्स हैं, इनकी कैपेसिटी, मतलब फायर निकलती है सारे इन सभी से, हथियारों से, बड़े वेपन से, एयरक्राफ्ट हों ये हों। तो इस हिसाब से global fire power defence review था ये, और इसमें इंडिया का फोर्थ स्थान आया, पहला यूएस, दूसरा रशिया, तीसरा चाइना, चौथा इंडिया और पांचवा जापान था इसमें। ठीक है, इसमें उसके बाद साउथ कोरिया था, पाकिस्तान दसवें पे था इसमें, इसराइल वगैरह इन सबसे ऊपर था पाकिस्तान। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग इशू था। नेक्स्ट है ये क्वेश्चन जो मैंने सबसे ज़्यादा क्लियरली आपको बच्चों की तरह समझाया था, जो जो टॉपिक्स अकाउंटिंग के अंदर, ये उसमें से एक चीज़ थी और एकदम सिंपल क्वेश्चन आया है कि जहाँ पर कोई कॉम्पिटिटर आ रहा है बिजनेस में और जो है प्रोडक्शन और मार्केटिंग में रिफ्ट हो गई है, तो ये चीज़ें कोई मॉनेटरी इश्यूज नहीं है, ठीक है, इनका इंपैक्ट मॉनेटरी हो सकता है, लेकिन ये कोई अकाउंट्स में रिकॉर्ड करने के लिए इनका कोई वैल्यू नहीं है मॉनेटरी, इसलिए हम इसको कैसे बताएं। तो मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट जो है ये यही बोलता है कि भाई जो मनी के रूप में मेजर हो सकते हैं उसी की एंट्री बुक्स में की जाएगी। तो सिंपल इसका आंसर था बी, एकदम ही सिंपल क्वेश्चन। अगर आपने मेरे वीडियो फॉलो किए तो सिंगल स्टार क्वेश्चन ही था ये, मतलब एकदम ही सिंगल स्टार। नेक्स्ट है कौन सा दिन जो है वो पराक्रम दिवस के रूप में, देखो बहुत न्यूज़ में रहा था, मीडिया में बहुत हाइप क्रिएट हुआ था और पीआईबी में आया था, हर जगह देखा था कि इस बार जो है पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा सुभाष चंद्र बोस बोस की जयंती को। तो सिंपल इसका आंसर था सुभाष चंद्र बोस की जो जयंती होती है, बर्थ जो है, उस दिन पराक्रम दिवस के रूप में मनाया गया 23 जनवरी को 2021 को। 125वां बर्थ एनिवर्सरी ईयर था नेताजी का और 23 जनवरी पराक्रम दिवस। एकदम simple question, single star question.
What is the underlying accounting concept? अब देखो ये भी एकदम सिंपल आ गया, ये भी मैंने आपको दो तीन बार, अ, जो है लाइक टॉप, अ, हंड्रेड MCQs जो पढ़ाए थे, अ, पढ़ाने के लिए जो मैंने सीरीज स्टार्ट की थी उसमें भी मैंने पढ़ाया था। उससे पहले अकाउंटिंग का जो इसी, अ, चैनल पे जो वीडियो था उसमें मैंने आपको ये पढ़ाया था कि कंजर्वेटिज्म एक चीज़ होती है कि मतलब कंजर्वेटिव रहना आपको, इतना जल्दी खुश नहीं होना आपको। हाँ, अगर आपको कोई लॉस लग रहा है तो उसके लिए आप बहुत ओवर एक्टिव रहो कि थोड़ा सा भी लॉस लगता है उसको ज़रूर से एंटर करो कि हाँ भाई घाटा तो होना ही है, लेकिन अगर फ़ायदा होता है तो जब तक वो एकदम पैसा अंटी में आ ना जाए ना तब तक उसको मानना नहीं है कि ये फ़ायदा है। तो ये कंजर्वेटिज्म का कॉन्सेप्ट बोलता है कि प्रॉफिट्स का जो एंटिसिपेशन है वो तो आपको नहीं करना है, लेकिन सारे पॉसिबल लॉसेस का जरूर से आपको प्रोविजनिंग करनी है। तो नुकसान को ज़्यादा आपको ध्यान रखना हमेशा, ताकि आपको बिजनेस में कभी घाटा ना लगे। अगर आप नुकसान का ध्यान रखोगे तो आपको घाटा नहीं लगेगा, चाहे फ़ायदा इतना आप देखो नहीं देखो, लेकिन नुकसान को ध्यान रखना आपको। तो ये कंजर्वेटिज्म का कॉन्सेप्ट बोलता है। डी इसका आंसर था, एकदम सिंपल सिंगल स्टार ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट है the little book of encouragement. ये भी एक बहुत फेमस इशू आया था, सोशल मीडिया में भी काफ़ी चला था, ये न्यूज़ में भी आया था। दलाई लामा जो पीस के आइकन माने जाते हैं, दलाई लामा ने ये लिटिल बुक ऑफ एनकरेजमेंट जो है वो ऑथर की थी। तो ये दलाई लामा है, एकदम सिंपल सिंगल स्टार क्वेश्चन था ये लिटिल बुक ऑफ एनकरेजमेंट। तो ढाई नंबर का एनकरेजमेंट आपको यहीं से मिल गया होगा, एकदम simple question. Which one of the following statement is correct about income and expenditure account? अब देखो ये मैंने आपको बताया भी था कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट जो है वो, आ, ये इसमें गलत दिया हुआ है, ये सॉरी सॉरी, आ, ये दूसरे के अंदर मैं कंफ्यूज हो गया, वो, आ, रिसीट पर वो वाला जो मैंने या, याद कर लिया, जो एक और क्वेश्चन आया है, ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर वाला अकाउंट है, ये मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था। ये नॉमिनल अकाउंट होते हैं, सिंपल नॉमिनल अकाउंट ये होते हैं इनकम और एक्सपेंडिचर, जैसे प्रॉफिट लॉस अकाउंट होते हैं वैसे ही ये नॉमिनल अकाउंट हैं, ठीक है, एक तरफ इनकम और एक तरफ एक्सपेंडिचर। सी इसका करेक्ट आंसर होगा, सिंपल क्वेश्चन है ये, ठीक है। रियल अकाउंट पर्सनल अकाउंट ये अलग होते हैं, ये, अ, मैंने आपको समझाया ही थे मेरा कोर्स में, तो मैंने डिटेल में पढ़ाया ही थे StudyIQ के अंदर, और, अ, शुरुआत बेसिक्स जो मैंने आपको यहाँ डिस्कस किए थे चैनल पे, उसमें भी इन चीज़ों को मैंने आपको बताया था। ये नॉमिनल अकाउंट होता है, ठीक है, जो गोल्डन रूल्स है ना उसके अंदर भी इसका, अ, मेंशन आता है। ये वाला जो था जिससे मैं कंफ्यूज हो गया था अभी, अ, रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट, ये नॉन ट्रेडिंग कंसर्न जो है ना ये बनाते हैं रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट, क्योंकि जो नॉर्मल जो ट्रेडिंग होते हैं, ट्रेडिंग वाले जो होते हैं वो प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाते हैं, लेकिन जो नॉन ट्रेडिंग वाले होते हैं ना वो रिसीट और पेमेंट अकाउंट बनाते हैं।
सिंपल है। ये देखो नॉन ट्रेडिंग अकाउंट द्वारा ये बनाया जाता है और ये कैश बेसिस पे चलता है अकाउंटिंग सारा, ठीक है। और ये अकाउंटिंग ईयर के एंड में बनाया जाता है, ये इसके फीचर्स हैं। आगे आपका एपीएफसी का एग्जाम भी आएगा, बहुत जल्द आने वाला उसका नोटिफिकेशन, और एक दो महीने में शायद ये आ जाएगा। तो ये सारा सिलेबस जो मैंने आपकी EPFO के कोर्स में पढ़ाया था ये आपके बहुत काम आएगा। वह सेम सिलेबस है, थोड़ी बहुत एकदम माइन्यूट सी जो चीज़ें हैं कुछ जीएस की वो ऐड होती हैं बस एपीएफसी में, बाकी सारा सिलेबस ये का ये है, इसलिए ये चीज़ें बहुत ध्यान से समझ लेना आप। ये मैंने पीडीएफ में भी डाल दिया है। नेक्स्ट है मिनिमम और मैक्सिमम एज सब्सक्राइबर की अटल पेंशन योजना। शायद इससे सिंपल क्वेश्चन नहीं हो सकता है, ये आपने खुद ने हज़ार सोर्स से पढ़ा होगा, मैंने कोर्स में तीन बार पढ़ाया होगा, चैनल के ऊपर मैंने चार बार पढ़ा दिया होगा, ठीक है। अठारह और चालीस, मिनिमम अठारह और चालीस मैक्सिमम। मैंने आपको ये याद होगा, मैंने आपको बताया था कि बीस साल मिनिमम कंट्रीब्यूशन आना ही चाहिए, और वो तभी आ पाएगा जब आप चालीस साल के ऊपर आ, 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 कम से कम कंट्रीब्यूशन देना स्टार्ट करो, तब बीस साल तक जा, जाके साठ की उम्र तक कंट्रीब्यूशन आएगा और फिर आपको पेंशन मिलेगी इसमें। तो ये बी इसका आंसर था, एकदम सिंपल क्वेश्चन था ये, एकदम ही सिंपल। अटल पेंशन योजना बार बार मैंने आपको वीडियोज में पढ़ाया था, सिंगल स्टार क्वेश्चन ये था। ये देखो, कोई भी सिटीजन इंडिया का जो अठारह चालीस के एज ग्रुप में इसको कर सकता है, हज़ार से पाँच हज़ार तक की इसमें पेंशन मिलेगी साठ साल की एज के बाद में, लेकिन मिनिमम बीस साल का कंट्रीब्यूशन इसमें आना ही चाहिए। वो तभी आ सकता है जब मैक्सिमम एज इसकी सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने की चालीस हो, तो अठारह से लेकर चालीस इसमें थी, ये इसका लॉजिक था। ये हमने कर लिया है, कंजर्वेटिज्म इसका आंसर था। नीति आयोग, ये देखो फिर से एक स्टार क्या आधा स्टार मानो आप, तो क्या सिंपल हो सकता है इससे। नीति आयोग की आ, जो है फुल फॉर्म पूछी है, और आपको याद हो तो मैंने आ, एक Current Affairs के इशू में और एक दूसरी जगह पर भी इकोनॉमी के अंदर मेरे कोर्स के अंदर मैंने आपको पढ़ाया भी था नीति आयोग की प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस किया है नीति आयोग ने, और नीति आयोग का फुल फॉर्म ये है national institute for transforming India. B इसका आंसर था, सिंपल। तो ये चीज़ भी मैंने पढ़ाई हुई है, मेरे टीचिंग में से ये क्वेश्चन सीधा आ गया है, एकदम सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट है क्वेश्चन डिफॉरेस्टेशन का, और इससे भी सिंपल कोई क्वेश्चन नहीं हो सकता, फिर से सिंगल स्टार है ये, क्योंकि कोई बच्चा भी अगर आप इस क्वेश्चन को पढ़ेगा तो आराम से कर सकता है कि भाई डिफॉरेस्टेशन, फॉरेस्ट को काट दिया तो क्या नुकसान होगा। देखो बायोडाइवर्सिटी घटेगी, सीधी बात है, डिक्रीज होगी, सॉइल इरोजन इंक्रीज होगा, ये भी सीधी बात है, पेड़ काटोगे तो मिट्टी का कटाव बढ़ेगा, रेनफॉल भी कम होती है क्योंकि पेड़ जहाँ होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं रेन को। तो आपसे इसमें पूछा है कि कॉन्सिक्वेंस कौन सा नहीं होगा, तो पेड़ जब काटे जाएंगे तो ग्राउंड वाटर का टेबल थोड़ी इंक्रीज होगा। कुछ लोग ऐसा दिमाग लगा लेंगे एकदम सुप्रीम वाला कि भाई पेड़ काट देंगे तो पेड़ जो पानी पीते हैं वो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ग्राउंड वाटर का टेबल बढ़ जाएगा। ऐसा नहीं है, ऐसा मत सोच लेना कभी भी। ग्राउंड वाटर का टेबल जो है इंक्रीज नहीं होता है डिफॉरेस्टेशन से, घटता ही है, क्योंकि वहाँ पर डेजर्टिफिकेशन बढ़ जाता है, सन का लाइट जो है वो ज़्यादा पड़ेगा उस एरिया के अंदर, क्योंकि पेड़ कम हो जाएंगे और ज़्यादा पानी का, पानी उड़ेगा वहाँ से। तो हर तरह से पानी की कमी ही होती है डिफॉरेस्टेशन से, ग्राउंड वाटर का टेबल कभी भी बढ़ता नहीं है।
ठीक है, तो ए इसका आंसर होगा, not a consequence. बाकी तो सारे कॉन्सिक्वेंस एकदम सीधे हैं, तो आधा स्टार भी इसको नहीं मिलना चाहिए। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा टफ था, अगर आपने सिंपल एनसीईआरटी वाली साइंस पढ़ी होगी तो उसमें एक ही पॉइंट इस आपको पढ़ना था इसमें कि जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वो उनको एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम बोलते हैं, ब्रायोफाइट्स को। एक आपने सुना होगा ना टेरिडोफाइट्स, तो ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट टेरिडोफाइट वही है। तो ब्रायोफाइट जो ग्रुप है उसके अंदर हॉर्नवॉर्ट्स, लिवरवॉर्ट्स ये सब आते हैं, जिसमें ये शैवाल कवक जो होता है, कवक और फंजाई ये सब नहीं आते हैं। उसके अलावा जो प्रिमिटिव प्लांट्स हैं वो उसमें आते हैं, जो ग्रुप है मॉसेस का, लाइकेंस का, इन सब का। तो ये रिक्सिया, फ्यूनेरिया, मैकेंटिया ये जो हैं ये ब्रायोफाइट्स हैं तीनों ही, और स्पाइरोगायरा जो है वो एक एल्गी है। तो एल्गी जो होता है वो एम्फीबियन नहीं होता है, वो पानी के अंदर ही उगता है एल्गी, ज़मीन पे नहीं उगता है। और ये जो है ये स्पोर जनरेट करते हैं और फर्टिलाइजेशन के लिए पानी की जरूरत पड़ती है, बाकी रहते ज़मीन के ऊपर हैं, वहीं पे ग्रो करते हैं ज़मीन के ऊपर। ठीक है, तो इसलिए इनको एम्फीबियन बोलते हैं कि फर्टिलाइजेशन के लिए पानी की जरूरत पड़ती है और वो वो पानी के अंदर ही होता है, लेकिन बाकी जो है वो ज़मीन पे रहते हैं। तो ये एम्फीबियन कैटेगरी में आते हैं प्लांट किंगडम के अंदर। जो जानवरों का एम्फीबियन होता है उसके अंदर तो मेंढक है वो आते हैं कि जो ज़मीन पे भी रहते हैं और पानी के अंदर जो है वो जनन के लिए जाते हैं। तो स्पाइरोगायरा इसमें होगा जो कि एम्फीबियन नहीं कहा जा सकता क्योंकि ये शैवाल है, ये पूरी तरह से पानी में होता है। तो ए इसका आंसर होगा और शायद ये टफेस्ट क्वेश्चन में से एक होगा। पा, पाँच स्टार आप इसको दे सकते हो अगर आपने नहीं पढ़ा तो। नेक्स्ट है, ये इसमें दिया भी है मैंने, नॉन वेस्कुलर प्लांट्स ही होते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें होता है, रहते ज़मीन में है लेकिन पानी की ज़रूरत पड़ती है रिप्रोडक्शन के लिए। नेक्स्ट है, एक और एकदम सिंपल क्वेश्चन आ गया, बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन, टुच्चा क्वेश्चन, कि फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है वो कौन सा नहीं है इसमें। अब ये पांचवी छठी क्लास का बच्चा भी इसको सही कर देगा क्योंकि वो भी पढ़ता है इसको सिंपल चीज़ को। और उसके बाद से आ, मैं नहीं समझता कि आपका स्कूल एजुकेशन के बाद में जो है इंटरेस्ट नहीं रहा होगा, सब जानते हैं, इतना सेक्सुअल नॉलेज सभी को होता है। ओवरीज होती हैं फीमेल्स में, ओविडक्ट भी होती है जिससे ये एग जो है बाहर आता है फिनल से, और जो कि फिर यूट्रस तक आता है। यूट्रस का जो वो होता है वो सर्विक्स होता है। तो स्टेमन जो है ये ये कुछ नहीं होता। स्टेमन क्या होता है? सीमेन जरूर होता है जो मेल्स में होता है, स्टेमन ऐसा नहीं है। इसका आंसर सीधा सा है डी। डी जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन नहीं है क्योंकि ये तो हर कोई जानता है, तीनों होते हैं।
नेक्स्ट एकदम सिंपल क्वेश्चन जो हमने रिसेंटली पढ़ा था और आपने Current Affairs में पढ़ा होगा, बहुत हाईलाइट भी हुआ था कि इकोनॉमिक सर्वे में बताया है कि भाई 11 परसेंट की ग्रोथ आएगी। इसके ऊपर काफ़ी कंट्रोवर्सी भी उठी थी, कुछ न्यूज़ चैनल्स में बताया था कि ये कैसे बोल रहे हैं इस तरह से, और कुछ ने कहा था कि बिल्कुल अच्छी बात है, सही बात है। तो इक्कीस बाईस का जो दिया है एस्टिमेट, उसमें 11 परसेंट बताया है इकोनॉमिक सर्वे के अंदर, तो 11 परसेंट इसका आंसर था बी। नेक्स्ट है नमामि गंगे के अंदर। अब देखो नमामि गंगे का जो प्रोग्राम है उसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया था Current Affairs के अंदर, मेरे कोर्स में मैंने दो बार इसको पढ़ाया है। और वैसे भी लॉजिक लगाते हैं ना आप इसके अंदर, तो आप इसको सही कर सकते थे। कैसे? मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर तो ये है ही, ठीक है, ये तो सिंपल सी बात है, ये सबको पता है। और गंगा के आसपास जो जो जहाँ जहाँ से बहती है उसके आसपास के विलेजेस के अंदर डिफिकेशन फ्री करना है, ये भी स्वच्छ भारत के अंदर इसकी बात हुई थी। नमामि गंगे गंगे के अंदर इसको डिफिकेशन को ऐड किया गया था, ये भी सिंपल चीज़ थी। और ये होगी भी ऑब्वियसली बात है, इतना पैसा जब, जब जा रहा है तो गंगा साफ करनी है तो उसको डिफिकेशन फ्री तो करना ही पड़ेगा, ये तो बनी बात है, लॉजिक वाली बात है। तीसरी, गंगा के ऊपर जो गांव बसे हुए हैं उनको जो है गंगा ग्राम्स बनाना है, ये भी एक सबसे फेमस बात थी इसकी जो काफ़ी न्यूज़ में रही थी। ये जो बी है ना, इसमें आपको छोटी सी बात पकड़नी थी और आप इसका आंसर एकदम सही कर देते और ये वन स्टार क्वेश्चन बन गया था। कैसे? इसमें लिखा है primarily cover villages in the states of Uttar Pradesh, Bihar and Orissa. Orissa कहां से आ गया? उड़ीसा में गंगा कहां से आ गई? गंगा उड़ीसा में है नहीं, उत्तर प्रदेश में जाएगी, फिर बिहार में जाएगी, झारखंड में जाएगी और फिर बंगाल में चली जाएगी, बांग्लादेश में चली जाएगी, उड़ीसा तो आता ही नहीं है। इसलिए ये एकदम सिंपल आंसर था बी, कि ये इसका डिस्क्रिप्शन नहीं है। बी इसका सिंपल आंसर था, वन स्टार क्वेश्चन था। नेक्स्ट है वैक्सीन। अब ये क्वेश्चन UPSC ने क्यों पूछा, इसका लॉजिक सुनो कि वैक्सीन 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 ही आप सुन रहे हो, लाइफ का क्रूशियल इशू बन गया है वैक्सीन। जब इतना क्रूशियल कोई चीज़ है कि दुनिया में इससे कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड ही नहीं मिल रहा आज के दिन, तो उसके बारे में कोई तो पढ़ता ही होगा ना। विकीपीडिया खोलोगे तो पहली चीज़ क्या पढ़ोगे आप, उसका मीनिंग बताता है वो वर्ड का या कोई पर्टिकुलर टर्म का। और उसने लिखा हुआ है कि काउपॉक्स के लिए जो है वैक्सीन का नाम सबसे पहले दिया गया था, तो सी इसका आंसर होगा C cow. Latin word cow से होता है वैक्सीन का मतलब। ये देखो एडवर्ड जेनर ने जो है काउपॉक्स के लिए ये मेनली जो है इसका फ्रेज दिया था सत्रह सौ अट्ठानवे में, और ये काउपॉक्स के अगेंस्ट में जो है इसकी ये सारी खोज चल रही थी। वेरियोला वैक्सीन का जो नाम था उससे फिर आगे वैक्सीन का नाम पड़ा था, ठीक है, variola vaccine, small pox of the cow, Edward Jenner ने डिवाइस की थी ये जो टर्म है वैक्सीन, और बाद में लुई पास्चर ने जो है इसको प्रपोज भी किया था जेनर को ऑनर करने के लिए अठारह सौ इक्यासी में। तो ये वैक्सीन टर्म है, ठीक है।
ये लेसन था। बाकी जो पार्ट्स आ रहा है ना वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, और पहले की तरह नहीं होगा क्योंकि पहले मुझे टाइम नहीं मिला था, लेकिन अब तो टाइम ही टाइम है और हम इसके पूरे क्वेश्चंस को Analysis करेंगे। मैथ्स इंग्लिश वाले पोर्शन को मैं नहीं कर पाऊंगा, बाकी सारा करूंगा, और उसके हिसाब से हम नेक्स्ट लेक्चर में ही Cut Off का जो प्रिडिक्शन है वो करेंगे। इसमें अधिकतर जो क्वेश्चंस हैं वो सिंपल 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 ही आए हैं, ठीक है। तो ये हम नेक्स्ट लेक्चर में फाइनलाइज कर लेंगे। और जहाँ तक है Cut Off हायर साइड पे ही रहने वाली है, क्योंकि सिंपल क्वेश्चन अभी तक तो ज़्यादा आए हैं, बाकी आपका मैथ्स इंग्लिश कैसा रहा है उस पर भी डिपेंड करता है। हाँ, लेकिन 60% से ऊपर नहीं जाने वाला है Cut Off, ये तो पक्का है। और इस चैनल के ऊपर Civil Service के लिए हम बहुत डिटेल में बहुत ही टू the points तैयारी शुरू करने वाले हैं। एपीएफसी का कैसा नोटिफिकेशन आता है उसका इन्फॉर्मेशन मैं गैदर करूंगा और उसके लिए हम लेक्चर्स इस पर स्टार्ट करेंगे। तो जो भी कुछ अभी तक रहा है उसके लिए thanks a lot, और आगे देखते हैं नेक्स्ट पार्ट इसका। Thanks a lot.